Hello and welcome to Unacademy. क्या हालचाल है आप सभी के? शुरुआत करते हैं आज के लाजवाब बेहतरीन session की। आ, आगे बढ़ने से पहले मैं बता देना चाहता हूं स्टूडेंट, आज unacademy इंडिया में UPSC CSE की तैयारी का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। अगर आप unacademy को सब्सक्राइब करते हो तो मेरे साथ साथ आपको इंडिया के बेस्ट एडुकेटर से पढ़ने का मौका मिलेगा। मेरा नाम है Naveen Tanwar, six year of teaching experience है, सिक्स टाइम मेंस इंटरव्यू का एक्सपीरियंस है, मंथली करंट अफेयर मैगजीन का एडिटर रहा हूं। Geography से मैंने मास्टर्स किया है और Geography से ही यूजीसी नेट और जेआरएफ दोनों क्वालिफाइड हूं। आज की जो हमारी session है ये मैपिंग का session है। जैसा कि आप सभी जानते हो, हर साल क्वेश्चन आते हैं मैपिंग से, और मैपिंग के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो आसान नहीं आ रहे। देखो, कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं, मतलब जब हम पूरी तैयारी कर रहे हैं UPSC prelims में, कुछ क्वेश्चन ऐसे आएंगे, अगर वो आपने ठीक किए ना बेटा, तो आपको एडवांटेज मिलता है बाकी सारे बच्चों पे। तो मैपिंग वाला सेगमेंट ऐसा ही है, अगर आपके एक दो क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं जो उतने आसान नहीं होते, दिखने में आसान लगते हैं लेकिन थोड़ा उनका जो नेचर है ना वो बहुत फाइन पता होना चाहिए हमें, गहराई तक चीजें स्पष्टता हमें पता हो, तो वो एक दो क्वेश्चन आपको बाकी सब लोगों से आगे कर देते हैं और मैपिंग यही रोल प्ले करता है। तो ये बहुत ही लाजवाब session होने वाला है। पिछले साल भी आपने क्वेश्चन देखा था, एक दो क्वेश्चन दिखने में आसान लग रहे थे लेकिन वो आसान नहीं थे, तो हम इसको स्ट्रेंथ बना के चलेंगे। ये टेलीग्राम चैनल है unacademy underscore Naveen Tanwar, Unacademy underscore Naveen Tanwar. इसी चैनल के जरिए आप मुझसे मिल सकते हैं। मिलने का मतलब क्या है, आप मेरी क्लासेस के पीडीएफ मिलेंगे, आपको मेरी क्लासेस के नोटिफिकेशन मिलेगा, और उसके साथ ही अगर आपको सब्सक्रिप्शन से पहले कोई डाउट है तो आप इसी टेलीग्राम चैनल चैनल पर मैसेज कर सकते हैं। ये शानदार बेहतरीन ऑफर unacademy फिर से लेके आया है। देखो स्टूडेंट्स, इस ऑफर की खास खूबी क्या है, 18 मंथ्स का कॉम्बो अगेन इंट्रोड्यूस, आप सभी बच्चों की भारी डिमांड पे आया है। ये तिरसठ हजार आठ सौ अट्ठानवे रुपए में पड़ेगा मात्र। वैसे ओरिजिनल प्राइस है seventy eight thousand nine ninety nine. तो वो बच्चे जो दो हजार तेईस को बहुत सीरियसली ले रहे हैं, आप सभी बच्चों को मेरी ओर से ये सजेशन है, जिनको ये लगता है कि तेईस अभी बहुत ज्यादा दूर है, सितंबर अक्टूबर नवंबर में देखेंगे, तो आपकी रणनीति गलत है। तेईस वाले बच्चों के लिए अप्रोप्रिएट टाइम है कि तैयारी अभी से जनवरी फरवरी से शुरू करनी होगी तभी जाके, है ना। ये आई <clears throat> ias की जॉब है बेटा, ऐसे UPSC थाली में सजा के नहीं बैठा, मेहनत करना पड़ेगा और उस मेहनत के लिए टाइम लगता है। तो जिस भी बच्चे को लेना है वो ले सकते हैं। सिलेबस आप जानते हो, प्लस के अगर आप सब्सक्रिप्शन पे आते हो तो आपको जरा भी भटकना नहीं पड़ता। सारे एडुकेटर्स है, सारा कोर्स है, मटेरियल है, टेस्ट सीरीज है, और सबसे बड़ी बात मेरी मेंटरशिप, कब पढ़ना है, क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है। तो आपको करना क्या है, सिर्फ NAVEEN1 कोड लगा के unacademy का Subscription लेना है। इस Subscription के साथ आपको एक्स्ट्रा में क्या मिलेगा, बुक्स मिलेगी, और सेकंड फेब से जो बैच शुरू हो रहा है वो मिलेगा, और टेस्ट सीरीज का ऑप्शन आपको अवेलेबल है। कल सुबह 11 बजे unacademy कॉम्बैट होगा, 30 जनवरी, चौवन क्वेश्चन होंगे, 60 मिनट, और समय है सुबह के 11 बजे। आप मेरे रेफरल कोड NAVEEN1 को लगा के उसमें डायरेक्टली पार्टिसिपेट कर सकते हैं। कुछ भी नहीं करना, ऊपर से आपको scholarship तो मिलेगी ही मिलेगी, बहुत सारे गिफ्ट वाउचर्स भी आप जीत सकते हैं। फ्री मेगा टेस्ट सीरीज है, हिस्ट्री पे है, इकोनॉमी पे, साइंस टेक पे, करंट अफेयर पे, इनको ज्वाइन कीजिए। जल्द ही ऑप्शनल चैनल लॉन्च करने वाला है unacademy हिंदी में, बाइलिंगुअल में। जो बच्चे आइकॉनिक Subscription लेते हैं उनको एक्स्ट्रा में क्या मिलता है, अलग से एक मेंटोर मिलता है, mains question answer writing practice होती है, और ओपन हाउस होता है आपका एडुकेटर्स के साथ, जो भी डाउट हो पूछ सकते हो आप उनसे। जो बच्चे वन टाइम पे नहीं कर सकते, बहुत शानदार ऑप्शन है, वो ईएमआई में पे कर सकते हैं। ईएमआई का मतलब आपको एक साथ पूरा पैसा नहीं चुकाना। फिर आपके मन में ख्याल आएगा कि कहीं पुरानी फिल्मों में जैसे लोन ले लेते थे, लाला सब कुछ हड़प लेता था, ऐसा कुछ नहीं बेटा। जीरो इंटरेस्ट रेट है, कोई इंटरेस्ट नहीं, जीरो, कोई प्रोसेसिंग फी नहीं, जीरो, फ्लेक्सिबल टेन्योर है, हर महीने चुका देना, और मिनिमम पेपर वर्क है। करना क्या है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको लोन फॉर्म मिलेगा, उस लोन फॉर्म को NAVEEN1 कोड से भर के भेज दो, या मुझे टेलीग्राम चैनल पे मैसेज कर देना कि सर हमें लोन के जरिए Subscription लेना है, मैं आपको वहां पे गाइड कर दूंगा। जो बच्चे सिर्फ और सिर्फ जनरल स्टडीज का Subscription लेना चाहते हैं, एक साल, दो साल, तीन साल, ये प्लस Subscription का ऑप्शन है। सेम आइकॉनिक में भी एक साल, दो साल, तीन साल। अभी जो बच्चा 2022 को टारगेट कर रहा है एक साल, 23 को टारगेट कर रहा है दो साल, 24 को टारगेट कर रहा है तीन साल का Subscription ले। कोड आपको NAVEEN1 ही लगाना होगा। सेम आपका आइकॉनिक में एक दो तीन। अगर आपका वैकल्पिक विषय Geography है तो आइए मेरे साथ प्लस पर मॉर्निंग नाइन ए एम पर हमारा बैच चल रहा है, उसको आप ज्वाइन कीजिए। टेन परसेंट डिस्काउंट है, एक साल, दो साल, तीन साल कोई भी ले, NAVEEN1 कोड आपको लगाना है। अभी बात करते हैं आप लोगों के हालचाल की। की हालचाल है, जल्दी से बताओ क्या हालचाल है आप लोगों के। ऑडिबल, क्लियर? बच्चे होशियार हो गए, पहले ही बोलते हैं कि हाँ सर ऑडिबल भी है, क्लियर भी है, मस्त है, जबरदस्त है। उम्मीद करेंगे आज की क्लास से एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, है ना। आज की क्लास से UPSC का एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, ठीक है।
Well done, well done. चलो, मैराथन session का मतलब, ये session पहली बात तो मैं क्लियर कर देता हूं, अभी 10 बजे है और ये session दोपहर के 1 पीएम तक चलेगा, है ना। आपके पास विकल्प होगा चाय पीने का, नाश्ता करने का, खाना खाने का। मैं सिर्फ पानी पी के आपको पढ़ाऊंगा, तो कमिटमेंट मेरा भी आपका भी बराबर का होना चाहिए। चले, माउंटेन रेंजेस इन इंडिया, क्योंकि इंडिया मैपिंग के ऊपर मैराथन है तो पहले माउंटेन रेंज करेंगे, फिर हम पासेस करेंगे, फिर हम रिवर्स करेंगे, ऐसे हम आगे चलेंगे। और इंडिया Geography पे दो मैराथन session आएंगे। आज का मैराथन session 1 है, याद रखना, आज है मैराथन session 1। ओके, एक और session आएगा, 3 घंटे का एक और session आएगा, जिसके बाद हमारा इंडिया मैपिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका होगा। कोशिश करेंगे मैराथन session 3 की जरूरत ना पड़े। तो माउंटेन रेंजेस इन इंडिया, आप जानते हो भारत में जो माउंटेन रेंजेस है, या तो हिमालय में देखते हैं हम, ओके, या प्रायद्वीपीय भारत में, प्रायद्वीपीय भारत। ओके, तो पहले हिमालय करेंगे, फिर प्रायद्वीपीय भारत करेंगे। तो ये देखिए, अगर हम हिमालय को स्टडी करें, हिमालय पर्वत श्रृंखला है जो भारत के उत्तर में है। इस पर्वत श्रृंखला का विस्तार इधर सिंधु नदी से लेके, है ना, इधर आपको ब्रह्मपुत्र रिवर तक, या हम इसको कहेंगे अगर इंडिया में बात करेंगे तो नंगा पर्वत से लेके, नंगा पर्वत से लेके, ओके, और नामचा बरवा, नामचा बरवा अरुणाचल प्रदेश, यहां तक इसका विस्तार है। तो अगर नदियों के हिसाब से देखें, नदी घाटी के हिसाब से देखें, तो हम हिमालय का डिवीजन 4 हिस्सों में कर सकते हैं। सिंधु और सतलज के बीच में जो हिमालय है, देखो सिंधु और सतलज के बीच में जो हिमालय है, ओके, सतलुज काली के बीच में जो हिमालय है, काली और तीस्ता के बीच में जो हिमालय है, और तीस्ता और ब्रह्मपुत्र के बीच में हिमालय है। तो ये देखो, 1 2 3 और 4। तो जो सतलुज और तीस्ता के बीच में ये हिमालय आपको नजर आ रहा है, ये वाला, इस वाले हिमालय को ये सतलुज और तीस्ता के बीच में, इंडस और सतलुज, तीस्ता नहीं, इंडस और सतलुज के बीच में जो हिमालय है, इस हिमालय को हम बोलते हैं पंजाब, पंजाब हिमालय।
ओके, फिर सतलुज और काली, इसके बीच में जो हिमालय है उसको हम बोलते हैं कुमायूं, कुमायूं। ओके, ये पी हो गया, ये के हो गया। अब काली और तीस्ता के बीच में जो हिमालय है, यहां पे जो ये हिमालय आपको मिलेगा, इसको हम बोलते हैं नेपाल, नेपाल हिमालय, नेपाल हिमालय, इसको हमने बोला एन। और जो इधर है, कहां पे, तीस्ता और ब्रह्मपुत्र के बीच में जो हिमालय है, इसको हम बोलते हैं असम हिमालय, असम हिमालय। ए से इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे। ये हमारा हो गया कुमायूं। तो पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। फटाफट बताओ नदियों के हिसाब से, नदी घाटी के हिसाब से आप मुझे बताओ, वेस्ट से लेके ईस्ट तक हमारे हिमालय का डिवीजन बताइए। मैं फिर से बता रहा हूं, पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय और असम हिमालय। आपको क्या करना है, बस रिवर बतानी है मुझे। आप मुझे बताएंगे पंजाब हिमालय किन दो नदियों के बीच में है, कुमायूं हिमालय किन दो नदियों के बीच में है, नेपाल हिमालय किन दो नदियों के बीच में है और असम हिमालय किन दो नदियों के बीच में है। देखो ये मैपिंग की क्लास है और मेरा पूरा प्रयास रहेगा कि आज हम जितना पढ़ेंगे इसी क्लास से याद करके जाएंगे, इसी क्लास से। और एक चीज, मैपिंग के लिए आपके पास बेटा दो एटलस होने जरूरी है, दो एटलस। मैं उनके नाम लिख देता हूं, स्लाइड लगाना भूल गया मैं उनकी। एक है ऑक्सफोर्ड का एटलस, ऑक्सफोर्ड, ऑक्सफोर्ड का, और एक है Orient Black Swan, Orient Black Swan. ये दोनों आपको अमेजॉन पे मिल जाएंगे, फ्लिपकार्ट पे मिल जाएंगे, आपके आसपास कोई बुक शॉप की दुकान होगी वहां से भी मिल जाएंगे। ऑक्सफोर्ड का जो आपको एटलस लेना है वो स्कूल एटलस ले लेना। दो एटलस आते हैं, स्कूल आता है, एक आता है स्टूडेंट। तो मैं प्रेफर करता हूं कि अगर आपको स्कूल मिल जाए तो ठीक है। सेकंड है ओरिएंट ब्लैक स्वान। ये दो एटलस आपकी टेबल पे होने चाहिए। एटलस के नाम क्या है? Oxford atlas, Orient Black Swan. School ले लेना, इसका ज्यादा अच्छा है, ओरिएंट ब्लैक स्वान एक ही आता है। अब मुझे बताइए, अगर मैं कहूं पंजाब हिमालय तो किन दो नदियों के बीच है, उन दो नदियों के नाम लिखना, पी लिख के उनके सामने नाम। अगर मैं कहूं कुमायूं हिमालय, के लिखना और के के सामने उन दो नदियों के नाम। फिर मैं कहूं नेपाल हिमालय तो एन लिखना, दो नदियों के नाम, और फिर आसाम हिमालय और किन दो नदियों के बीच में, जल्दी से बताइए।
फटाफट जवाब दीजिए, जल्दी से जवाब दीजिए बेटा, क्वेश्चन आएंगे क्लास से ही सीधा सारे। <clears throat> अच्छा, पी को बता रहे हैं सिंधु और तीस्ता। बेटा पी, पी सिंधु और तीस्ता, सिंधु यहां है और तीस्ता यहां है। खुद सोचो आप, आपके सामने है, ओपन है बिल्कुल। Okay well done. Sindhu Sutlej के बीच में है पंजाब। ओके, कुमायूं, सतलुज, गंगा। गंगा नहीं है बेटा, काली है, काली, काली है, काली। ओके वेल डन, बहुत ही शानदार। नेपाल हिमालय, तीस्ता और ब्रह्मपुत्र, काली और तीस्ता के बीच में, ठीक है, काली और तीस्ता के बीच में नेपाल बता रहे हैं, वेल डन, ठीक है, बहुत ही बढ़िया, चलेगा ये सब चलेगा। एक रजिस्टर बना लेना या खाली पेज बना लेना, खाली पेज ले लेना, रजिस्टर या खाली पेज। जैसे जैसे मैं बनाता जा रहा हूं 10-15 पेजेस बनेंगे, आज मेरे साथ साथ बनाते चलो, बहुत आनंद आएगा आपको। ये देखो आप यहां देख सकते हैं, या एक और डिवीजन है <clears throat> इधर आपका ये, ये कराकोरम हो गया, कराकोरम, वेस्टर्न हिमालय, उसके बाद सेंट्रल हिमालय और उसके बाद ईस्टर्न हिमालय। ये और नया एक और डिवीजन क्या है, कराकोरम, वेस्टर्न हिमालय, सेंट्रल हिमालय और ईस्टर्न हिमालय। तो ये कराकोरम हो गया, ओके, ये वाला हो गया वेस्टर्न हिमालय और ये वाला हो गया सेंट्रल हिमालय और ये वाला हो गया ईस्टर्न हिमालय। एक डिवीजन ये है। कभी देखो <clears throat> न्यू आप किताबों के अंदर या तो पढ़ोगे पंजाब हिमालय, कुमायूं हिमालय, नेपाल हिमालय, असम हिमालय, या कुछ किताबों के अंदर आप पढ़ोगे कराकोरम हिमालय, पश्चिमी हिमालय, मध्य हिमालय, पूर्वी हिमालय, दूसरा डिवीजन। ओके, तो ये सेकंड डिवीजन हो गया। पहला डिवीजन था ये वाला रीजनल डिवीजन था, एक और डिवीजन, ये सेकंड डिवीजन हो गया।
ओके, चलते हैं। एक, एक और जो तीसरा, अ, डिविज-, अ, डिवीजन है मैं आपको बता देता हूं। तीसरा एक और आपको मिलेगा ट्रांस हिमालय, आपको सुनने को मिलेगा trans Himalaya, greater Himalaya, greater Himalaya, lesser Himalaya, Hindi में भी बताऊंगा डोंट वरी, और आउटर या शिवालिक, शिवालिक हिमालय, जिसको इसको आप बोलोगे ट्रांस हिमालय, इसको लिख देता हूं मैं ट्रांस हिमालय। इसके अंदर आपको लिखेंगे महान हिमालय, ये है आपका मध्य हिमालय और ये है शिवालिक। एक डिवीजन बेटा ये है। तो जैसे कराकोरम है आपका, जो कराकोरम है वो इस वाले हिमालय में आ रहा है आपका, ट्रांस हिमालय में। तो तीन तरह के डिवीजन हो गए, रिवर, रिवर वैली के बीच बेस पे देख लिया हमने, सिंधु सतलज, सतलज काली, काली तीस्ता, तीस्ता और ब्रह्मपुत्र। सेकंड था हमारा कराकोरम, पश्चिमी हिमालय, सेंट्रल मध्य हिमालय और पूर्वी हिमालय। और तीसरा है ट्रांस हिमालय, महान हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक हिमालय, या मध्य या लघु भी बोल देते हो आप इसको। याद रहेगा, इतने तरीके से आपके नाम पूछे जा सकते हैं तो उसमें कंफ्यूज नहीं होना। ओके, जल्दी से आइए, जल्दी जल्दी, अरे देर मत करो भाई, ये session छूट गया तो कैसे काम चलेगा आप लोगों का। ठीक है, बहुत बढ़िया। चले तो यहां पे मैं आपको कुछ और दिखा देता हूं। ये देखो आप, अभी आप देखना शुरू करो। क्या आप मुझे बस ये बता दें आपकी स्क्रीन पे नजर आ रहा है, नहीं आ रहा तो मैं इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूं। सुनो, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं इसको, बड़ा करेंगे तो अच्छा आएगा। ये लीजिए, आई होप अभी आपको समझ में आ रहा है, अभी आपको नजर आ रहा है, जल्दी से बताओ।
अभी समझ में आ रहा है, ठीक है। सुनो, सबसे ऊपर है पामीर की गांठ। ये देखो, इसको आप पामीर की गांठ या पामीर का पठार भी बोलते हो। पामीर अगर कभी आपको सुने तो पामीर है ये। ओके, इससे ही, इस पामीर के नोड से आपका हिंदू कश निकल रहा है। हिंदू कश, हिंदू कुश, हिंदू कुश है ये। यहां पे आपका कुनलुन माउंटेन, कुनलुन, कुनलुन चाइना चला गया। ओके, अब आ जाओ हमारे कराकोरम। देखो सबसे ऊपर है कराकोरम, ट्रांस हिमालय की बात कर रहे हैं। कराकोरम, लद्दाख और जास्कर, तीन रेंज है। सबसे ऊपर कौन सी है बेटा? कराकोरम, फिर है लद्दाख और फिर है जास्कर। के एल जे। ओके, तो आप ऐसे याद रख लेना जैसे मैं याद रखता हूं, एल के और जी। आप एल के जी पढ़ते थे ना, अरे बचपन में एल के जी यू के जी पढ़ते थे ना, तो बीच में रखना एल, एल से ऊपर रखना के और के से नीचे रखना जेड। तो ये है लद्दाख, ये है कराकोरम और ये है जास्कर। प्रश्न कैसे पूछेगा UPSC? या तो बेटा नॉर्थ से साउथ क्रम पूछेगा, माउंटेन रेंजेस दे देगा और बोलेगा इनका उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम बताओ। प्रश्न का पहला प्रकार होगा <clears throat> सॉरी, नॉर्थ से साउथ पहला प्रकार, दूसरा प्रकार साउथ से नॉर्थ, तीसरा प्रकार ईस्ट से वेस्ट और चौथा प्रकार वेस्ट से ईस्ट। इस तरीके से प्रश्न पूछे जाएंगे माउंटेन रेंजेस पे। <clears throat> एल के जेड <clears throat> सॉरी, अभी फिर आप बोलोगे सर ये कैलाश रेंज क्या है, अभी बताऊंगा, सब एक एक करके सब बताऊंगा ये कैलाश रेंज क्या है। फिर आप नाम सुनोगे पीर पंजाल, ये है पीर पंजाल, पीर पंजाल है ये जास्कर के साउथ में है ना। फिर ये आपको देखने को मिल रहा है मिडिल हिमालय, नेपाल में ग्रेट हिमालयाज, और फिर सबसे लास्ट में है आपका शिवालिक। फिर नॉर्थ ईस्ट में भी चलता है, नॉर्थ ईस्ट वाले की भी हम बात करेंगे। तो इतना आपको समझ में आया, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल। ओके, ये पाकिस्तान के भी अंदर है, एक सुलेमान रेंज है, सुलेमान रेंज। ये सुलेमान रेंज अगर कभी आ जाए तो याद रखना ये पाकिस्तान के अंदर है, सुलेमान, सुलेमान रेंज है। आ जाओ, अब सबसे पहले बात करते हैं कराकोरम की। तो ये कराकोरम रेंज है जो हमारी, ये वाली सबसे ऊपर वाली, ये कराकोरम रेंज है। ओके, <clears throat> कहते हैं विस्तार कहां पे है? तीन देशों में इसका विस्तार है, पाकिस्तान के अंदर, भारत के अंदर और चीन के अंदर। तो पाकिस्तान में गिलगित बाल्टिस्तान का क्षेत्र है, भारत में लद्दाख का क्षेत्र है और चीन में जिनजियांग क्षेत्र है। तो तीन देशों में इसका विस्तार है, एक्सटेंशन अगर हम इसकी बात करें, भारत में भी, पाकिस्तान में भी और चाइना के अंदर। ओके, फिर आई लद्दाख, लद्दाख रेंज देखो, लद्दाख, लद्दाख रेंज देखो, तो ये कराकोरम के ही दक्षिण पूर्व में है। तो ये जो कराकोरम है इसी के ही देखो, ये कराकोरम है, बोले कराकोरम के दक्षिण पूर्व में है। तो अगर मैंने आपको डायरेक्शन निकालने की बात कही थी तो क्या बताया था, ईस्ट, वेस्ट, नॉर्थ और साउथ। तो दक्षिण पूर्व है, तो ये कराकोरम था तो ये लद्दाख है, तो कराकोरम के ही दक्षिण पूर्व में इसका विस्तार है। <clears throat> और लद्दाख के अंदर एक रिवर है, श्योक रिवर, इंपॉर्टेंट नदी है, याद रखना। श्योक रिवर के मुहाने से लेकर तिब्बत की सीमा तक चलती है आपकी लद्दाख रेंज। और याद रखना चीन में भी लद्दाख रेंज का विस्तार है, लेकिन किस नाम से? कैलाश रेंज के नाम से। कैलाश, कैलाश, कैलाश। ये देखो, ये जो आपको कैलाश नजर आ रही है यहां पे, यहां पे देखो <clears throat> ये कैलाश रेंज है, ये वाली। तो कराकोरम, लद्दाख, लद्दाख तिब्बत के बॉर्डर तक है, फिर उसके आगे जब वो चाइना के अंदर चलते हैं तो नाम क्या है इसका? कैलाश रेंज, कैलाश। ओके, और यहां पे ये कह रहा है इसी लद्दाख रेंज के अंदर भारत का जो ठंडा मरुस्थल है लेह स्थित है, कोल्ड डेजर्ट। मैंने बताया था ना इंडिया के कितने स्टेट्स के अंदर कोल्ड डेजर्ट है। कितने बच्चे मुझे बताएंगे भारत के कितने राज्यों के अंदर आपको कोल्ड डेजर्ट देखने को मिलता है? शीत मरुस्थल है किसी के पास जवाब? बताओ, उन, उन राज्यों के नाम बताओ जहां पे शीत मरुस्थल मिलता है। यहां पे शीत मरुस्थल की बात की है, कोल्ड डेजर्ट की बात की है, तो कितने राज्यों में आपको कोल्ड डेजर्ट मिलता है? नाम भी चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि आप उन राज्यों के नाम लिखें।
बेटा थार नहीं है, थार तो आपका हॉट डेजर्ट है, मैंने बात की है कोल्ड डेजर्ट की। क्वेश्चन आ सकता है, UPSC बोल देगा निम्नलिखित निम्नलिखित में से किन राज्यों में भारत में शीत मरुस्थल मिलते हैं, क्या जवाब दोगे आप? कितने राज्य, केंद्र शासित प्रदेश, कुछ भी यूज कर सकता है। सुनो, लद्दाख के अंदर पहली बात हम इस प्रश्न का, लद्दाख के अंदर हमने देख लिया अभी लेह कोल्ड कोल्ड डेजर्ट है तो लद्दाख हो गया एक, ओके। उसके बाद हिमाचल प्रदेश के अंदर आपको कोल्ड डेजर्ट मिलता है, उसके बाद उत्तराखंड के अंदर आपको कोल्ड डेजर्ट मिलता है, और सिक्किम के भी कुछ क्षेत्रों में आपको कोल्ड डेजर्ट मिलता है। उत्तराखंड भी है बेटा, उत्तराखंड के अंदर भी कोल्ड डेजर्ट है, ठीक है। अभी याद रखना इसको पीटी में पूछा जा सकता है आपसे, ये prelims में क्वेश्चन बन सकता है। कोई बात नहीं, नहीं पता था तो मैं, मेरा क्या काम है, मेरा आप, मेरा काम आपको बताने का ही है। वेल डन। चले तो अभी आगे चलते, यहां से लद्दाख हो गई, कराकोरम हुआ, लद्दाख हुआ, जास्कर की बात करते हैं। जास्कर देखो, यहां पे जास्कर में भारत का सबसे ठंडा स्थान है ना, ये द्रास मिलता है, इसको हम एंट्री गेट ऑफ लद्दाख बोलते हैं। और यहां पे जो प्रसिद्ध दर्रे है, दर्रे बेटा बोलते हैं पासिस को, पासिस को माउंटेन के अंदर एक, मतलब माउंटेन के अंदर जो आपके जो एंट्री रूट्स होते हैं वो आपके पासिस है। ये यहां पे मिलता है शिपकीला ला, ला का मतलब होता है दर्रा, ला का मतलब होता है दर्रा, लिपुलेख और माना दर्रा, ये आपके जास्कर रेंज के अंदर है। काराकोरम, लद्दाख, जास्कर, द्रास यही मिलता है, जिसको लद्दाख का एंट्री गेट बोलते हैं। तो कहां है जास्कर, ये देखिए, ये रही जास्कर रेंज, ये जास्कर रेंज है, ये वाली।
नेक्स्ट चलते हैं, फिर आई पीर पंजाल। पीर पंजाल, ये है पीर पंजाल, यहां वाली है पीर पंजाल। तो जम्मू की पहाड़ियों को कश्मीर घाटी से अलग करती है, ओके, जिसके आगे है, मतलब इस पीर पंजाल से आगे आपको क्या मिलेगा? महान हिमालय। यहां पे भी कुछ दर्रे हैं, पीर पंजाल, बनिहाल और रोहतांग, ये तीनों पास आपके किसके अंदर है? ये पीर पंजाल। देखो UPSC ऐसे भी पूछ सकता है, एक तरफ दे देगा माउंटेन रेंज और दूसरी तरफ दे देगा पासिस दर्रा, और मिलान बोलेगा कि इनमें से कौन सा दर्रा कौन सी रेंज में है। वो कराकोरम दे देगा, कराकोरम और उसके किसी दर्रे का नाम दे देगा, वो लद्दाख दे देगा, उसके किसी दर्रे का नाम दे देगा, वो जास्कर दे देगा, उसके किसी दर्रे का नाम दे देगा, और पीर पंजाल दे देगा और उसके दर्रे का नाम, और पूछेगा इनमें से कौन सा सही सुमेलित है। तो हमें दर्रों को और माउंटेन रेंज को आपस में कोरिलेट करके पढ़ना है। देखो हालांकि UPSC के क्वेश्चन को गैस करना इस पृथ्वी का, मुझे लगता है भारत भूमि का एक बहुत बड़ा टास्क है, लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर हम हर टॉपिक से जुड़े हुए जितने भी डायमेंशन होते हैं उसको कवर कर लेंगे तो क्वेश्चन हमारी रेंज में रहेगा। और यही मेरा अप्रोच रहता है, जिसकी वजह से हम UPSC के बहुत नजदीक रहते हैं। मतलब मेरी क्लासेस से क्वेश्चंस आने का कारण क्या है, मैं हर टॉपिक, उसका कंसेप्ट और उसके जितने डायमेंशन है सब खोल देता हूं, फिर वो आ जाता है, बस इतना ही है। तो आप इन सारी चीजों को देखते रहे, समझते रहे, जिस अप्रोच से पढ़ने के लिए मैं आपको सजेशन दे रहा हूं उस अप्रोच को भी दिमाग में रखे। फिर है धौलाधार रेंज, जिसको व्हाइट रेंज भी बोलते हैं ना, श्वेत पर्वत है ये। तो आपका जो कुल्लू है ना, जो मनाली है और शिमला है, ये सब के सब आपके धौलाधार रेंज में है। ये देखो सबसे ऊपर था कराकोरम, ये कराकोरम है, ये लद्दाख है, ये जास्कर है, ये पीर पंजाल था, और यहां पे आ गया धौलाधार रेंज। तो इसमें प्रमुख हिल स्टेशन कौन से? जो कुल्लू, मनाली, शिमला, जो ये टूरिज्म के बहुत ही लाजवाब सेंटर है, डेस्टिनेशन है इंडिया में। ओके, और इसका जो विस्तार है कहां पे है? जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश, धौलाधार रेंज। और सबसे ऊंची चोटी है यहां पे हनुमान जी का टिब्बा या श्वेत व्हाइट माउंटेन है। कुल्लू मनाली नाम सुना है ना, कुल्लू मनाली इधर ही है वो।
ठीक है, तो ये धौलाधार रेंज हो गई। आपको दिखा देता हूं, थोड़ा सा बड़ा करके दिखा देता हूं, एक सेकंड रुकिए, ताकि आपको देखो बेटा, इस पे मैप को ढूंढना और ढूंढ के लाना बहुत टफ टास्क है, मैप नहीं मिलते है ना, और आपके एटलस के अंदर ऐसे मैप बहुत कम है। सुनो, इसको एक बार थोड़ा बड़ा करके देख लो, हालांकि सबका पीडीएफ मैं आपको दूंगा, ये सारा पीडीएफ देने वाला हूं मैं आपको। आ जाओ, ये देखो, सबसे ऊपर है कराकोरम। मैं नाम लिख देता हूं, अगर आपको स्पष्ट नहीं नजर आ रहा होगा तो ये है कराकोरम। फिर से एक बार, उसके जस्ट यहां पे है लद्दाख, ये है लद्दाख, और इस लद्दाख का ही चाइना के अंदर जो विस्तार है वो कैलाश रेंज के नाम से है, तिब्बत के अंदर जो कैलाश है। ओके, उसके जस्ट नीचे है ये जास्कर, ये जास्कर है। उसके उसके जस्ट नीचे है पीर पंजाल, और यहां पे है ये धौलाधार रेंज, धौलाधार रेंज। नजर आ रहा है आप लोगों को? जल्दी से बताओ मुझे, क्या ये नजर आ रहा है? देख पा रहे हो आप? ओके, बहुत ही लाजवाब, उम्दा, देख पा रहे हैं, ठीक है। देखो अब आ जाती है शिवालिक रेंज, शिवालिक, शिवालिक रेंज इसको बोलते हैं। तो प्राचीन काल में इसको मतलब दक्षिणी सबसे, क्योंकि दक्षिण में है, सबसे लास्ट में है तो दक्षिणी, और सबसे उत्तर में कौन सा है? कराकोरम है। तो दक्षिणी और बाहरी, क्योंकि सबसे बाहर की ओर है, या मानक पर्वत के नाम से भी इसको जाना जाता था। और इसका शाब्दिक अर्थ है शिवालिक, शिवालिक यानी कि ट्रेसेस ऑफ शिवा, है ना। ये इसका कुछ धार्मिक <clears throat> इसका धार्मिक इसको दृष्टिकोण से ये नाम रखा गया है। और जो विस्तार है सिंधु प्रणाली से लेके ब्रह्मपुत्र तक लगभग 2400 किलोमीटर तक इसका विस्तार है। कई बार जो आ जाता है कि जैसे ग्रेट हिमालय है, उसका विस्तार पूछेंगे कहां से कहां तक है, मैंने आपको बताया था नंगा पर्वत से लेके नामचा बरवा। शिवालिक का पूछ लेंगे पोटवार पठार से लेके उधर ब्रह्मपुत्र तक, नॉर्थ ईस्ट तक जा रहा है, तो उस हिसाब से भी ये नाम पूछे जा सकते हैं, उससे आप घबराना मत। लेकिन UPSC का जो पैटर्न रहेगा बेटा, north south, south north, east west या वेस्ट से ईस्ट, और अगर आया तो पासेज को कोरिलेट कर देगा। इससे ज्यादा क्वेश्चन UPSC वाला तो नहीं जाने वाला।
अभी <clears throat> एक और प्रश्न बन सकता है, मैं आपको बता देता हूं, एक और प्रश्न बन सकता है, जैसे प्रश्न ये बन सकता है, सुन लो, वो यही बता देता हूं, मेरे मन में आ गया है कि एक और प्रश्न क्या बन सकता है। जैसे हमें पता था कि एंशिएंट टाइम में, प्राचीन काल में, ओके, ये सारे के सारे जो महाद्वीप आज हमें नजर आ रहे हैं ना, ये एक साथ जुड़े हुए थे, जिसको हमने बोला था पेंजिया, पेंजिया बोला था। और इस पेंजिया को चारों तरफ से एक महासागर ने घेरा हुआ था, जिसको हमने बोला था पेंथालासा। तो इसको हमने बोला था सुपर कॉन्टिनेंट, सुपर कॉन्टिनेंट। चारों ओर से ये सागर था पेंथालासा। आज जिनको हम प्रशांत महासागर, अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर के नाम से जानते हैं। अब इन्होंने बोला ये लो कि आज से लगभग 30 से 40 करोड़ साल पहले ये आपका पेंजिया दो हिस्सों में विभाजित हो गया, दो हिस्सों में ये विभाजित हो गया था, दो हिस्सों में। ऊपर वाला था अंगारा लैंड, समझना इस चीज को, और या जिसको लॉरेंशिया बोला था, लॉरेंशिया। एक और क्वेश्चन जो बनेगा मैं आपको वो बता रहा हूं, ये वाला था गोंडवाना लैंड, गोंडवाना लैंड। इस गोंडवाना लैंड का हिस्सा था दक्षिण अमेरिका, इसी का हिस्सा अफ्रीका महाद्वीप, इसी का हिस्सा भारत, भारतीय प्रायद्वीप, भारतीय प्रायद्वीप, इसी का हिस्सा ऑस्ट्रेलिया, और इसी में अंटार्कटिका। इसके हिस्से थे आपका नॉर्थ अमेरिका, उसके बाद दूसरा जो इसका यूरोप है, यूरेशिया जिसको बोलते हैं, यूरोप और एशिया का काफी हिस्सा इसमें था। अब ये जब आप बोलो सर ये जब दो हिस्सों में टूटा तो ये पानी तो अंदर गया होगा, यहां पे पानी एंटर किया, एक सागर का नाम, एक सागर बना, उस सागर का नाम था टेथिस सागर। ओके, टेथिस सागर बना। अब इस ये सागर है बेटा, सागर के अंदर सागरीय जीव जंतु होंगे या नहीं? अरे इंसानों से पहले तो समुद्र पे जीवन, स्थल से पहले समुद्र पे जीवन आ चुका था, तो इसके अंदर आपको वही सारे जो मैंने आपको बोला था, न्यूस्टन, पेरीफाइटन, याद है ना, न्यूस्टन, पेरीफाइटन, नेक्टन, न्यूस्टन, पेरीफाइटन, प्लांकटन, नेक्टन और बेंथोस, तो वो सब तो है ही है इसके अंदर। अभी क्या हुआ, लेकिन इसका यहां से जब इंडिया हमारा, अब यहां से हुआ क्या, हमारा भारतीय प्राय, जो भारतीय प्लेट है ये ऊपर में थी यूरेशियन प्लेट, सुनो जो क्वेश्चन आएगा, ये इंडियन प्लेट आगे गई, ये टेथिस के अंदर बहुत सारे सेडिमेंट्स थे, यूरेशिया से भी बहुत सारी नदियां आ रही थी, इसके अंदर अवसाद जमा रही थी। तो ये प्लेट जैसे ही गए इसने बेंड होना शुरू कर दिया, इसमें फोल्ड पड़ना शुरू हुआ और आपका बना हिमालय। अब ये मैंने आपको मोटा मोटा बनाया। तो UPSC जो एक और प्रश्न पूछ सकता है वो पूछ सकता है, क्या हिमालय जीवाश्म रहित है? जीवाश्म, जीवाश्म यानी कि क्या हिमालय के अंदर फॉसिल्स मिलते हैं या नहीं? आप बस मुझे इस चीज का जवाब दे दो। ये पूरा जो मैंने आपको एक कहानी बताई छोटी सी, इस कहानी को सुन के, पढ़ के, इस कंसेप्ट को देख के आपको क्या लगता है हिमालय के अंदर आपको फॉसिल्स मिलेंगे या नहीं? फॉसिल्स है हिमालय में या नहीं, बताओ। कुछ बच्चे बोल रहे हैं नहीं, कुछ बच्चे बोल रहे हैं यस। ये प्रश्न आएगा, कैसे जवाब देखो। देखो बेटा, हमने देखा हिमालय का निर्माण यहां के अंदर जो सेडिमेंट थे, यहां से इंडियन प्लेट आगे गई, इधर ये यूरेशियन प्लेट थी और ये बीच में जो सेडिमेंट थे इन्हीं पे इंडियन प्लेट ने क्या किया, संपीड़नात्मक बल लगाया और धीरे धीरे ये अवसाद जो टेथिस का अवसाद था ये बेंड होना शुरू हो गया। तो टेथिस के अंदर जब जीवाश्म है तो हिमालय के अंदर क्यों नहीं होगा? हिमालय के अंदर भी जीवाश्म है, समझे? ये बात याद रखना, जीवाश्म मिलते हैं हिमालय में, मिलेंगे, ठीक है, होगा होगा होगा। चले अब, अब ये अभी तक हम कितना देख, देख चुके हैं, हम देख चुके हैं कराकोरम, हम देख चुके हैं लद्दाख, हम देख चुके हैं जास्कर, हम देख चुके हैं पीर पंजाल, यहां धौलाधार, ये ग्रेट हिमालय, और ये लास्ट में है शिवालिक, और शिवालिक के नीचे है गंगा का मैदान, उसको हम देखने वाले हैं। अभी नेपाल को अलग से देखेंगे, नेपाल वाले को अलग से, पहले इंडिया वाला देख लेते हैं, इधर वेस्टर्न सेक्टर और ये ईस्टर्न सेक्टर, ये सेंट्रल सेक्टर, ये बाद में देखेंगे। चलो अब आई मिकिर हिल्स, नॉर्थ ईस्ट में चलते हैं, वेस्ट वाला पार्ट किया, अभी नॉर्थ ईस्ट चलते हैं। चोटियां भी पढ़ेंगे, डोंट वरी। कुछ बच्चों के मन में आएगा सर आपने चोटियां तो पढ़ाई नहीं, बेटा सब कुछ एक साथ पढ़ा दूंगा तो आपके माइंड पे स्ट्रेस हो जाएगा, क्लास को आपको बोझिल लगने लगेगी। तो पहले लाइट लाइट चलेंगे, मोटा मोटा आपको समझ में आ गया वेस्टर्न में क्या था, सबसे ऊपर Karakoram, then Ladakh, then Zanskar, Pir Panjal और धौलाधार।
अभी सेंट्रल हिमालय नेपाल में पड़ेगा, उसको अभी नहीं देख रहे, अभी नॉर्थ ईस्ट में चल रहे, उधर भी हमारा हिमालय है। तो देखो हिमालय नॉर्थ ईस्ट में चलते हैं, यहां तो आपका सिक्किम है, सिक्किम, ओके। ये अब आपके ये सबसे ऊपर जो है इस तरीके से है बेटा, ये है ना, ये आपके इंडियन स्टेट्स है। ये स्टेट्स की मैं बाउंड्री बना दे रहा हूं एक बार बस। ये आपका अरुणाचल प्रदेश है, ओके, ये आसो असम है, असम है, ये मेघालय है, ये त्रिपुरा है, ये मिजोरम है, ये मणिपुर है और ये नागालैंड है, और इधर है ये सिक्किम। तो आपने एक नाम सुना होगा seven sisters. Seven sisters state कौन से है इंडिया के? भारत के सेवन सिस्टर स्टेट किसको बोला जाता है? अभी इस सिक्किम को भूल जाओ, सिक्किम को भूल जाओ। अरुणाचल प्रदेश पहला है, अरुणाचल प्रदेश, दूसरा है असम, तीसरा है मेघालय, चौथा है नागालैंड, पांचवा है मणिपुर, छठा है आपका मिजोरम और सातवां है त्रिपुरा। ये सात राज्य को हम सेवन सिस्टर स्टेट्स भी बोलते हैं। सिक्किम सेवन सिस्टर स्टेट्स का हिस्सा नहीं है, बस ये बात ध्यान रखना, सिक्किम सेवन सिस्टर स्टेट्स का हिस्सा नहीं है। हालांकि हिमालय का विस्तार सिक्किम में भी है, लेकिन सेवन सिस्टर के नाम से इनको जाना जाता है। ओके, आया समझ में आपको? Is it clear? Okay, तो अब बात करते हैं मिकिर हिल्स की। तो मिकिर हिल्स को देखते हैं कहां पे है। मिकिर हिल्स आपको दिखा देता हूं मैं, ये देखिए मिकिर हिल्स को।
ये देखिए यहां पे, ये है मिकिर हिल्स, ये रही असम के अंदर है बेटा। एक बार नॉर्थ ईस्ट की मोटी मोटी सारी हिल्स बता देता हूं। आपने नाम सुना होगा गारो, खासी और जयंतिया, नाम सुना है क्या? मेघालय में है गारो, खासी, जयंतिया। फिर मिकिर, मिकिर हिल्स है और यहीं पे है बरेल रेंज, ये असम में है, मिकिर बरेल असम। ओके, यहां पे देखो मिजो हिल्स है मिजोरम में। यहां पे त्रिपुरा की पहाड़ियां है, त्रिपुरा की पहाड़ियां भी है यहां पे, त्रिपुरा की पहाड़ियां त्रिपुरा में है वो। ओके, मणिपुर में है पूर्वी मणिपुर की, मणिपुर की पहाड़ियां हो गई, यहां पे मणिपुर पहाड़ियां मिलेगी आपको, मणिपुर पहाड़ियां। और यहीं पे लैमेटोल मिलेगा, लैमेटल, यहां पे लैमेटल रेंज दिखाऊंगा, आगे दिखाऊंगा मैं आपको। ये नागालैंड के अंदर है नागा पहाड़िया। और ये, ये है पटकई बुम, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड, इधर ज्यादा विस्तार है अरुणाचल प्रदेश, पटकई बुम। उसके बाद देखो ये अरुणाचल प्रदेश है, डाफला हिल्स है, डाफला, यहीं पे आएगी, अ, मिरी हिल्स, डाफला के बाद आएगा मिरी। ओके, और फिर आएगा अबोर, अबोर, और फिर सबसे ऊपर इसने दिखाई है मिशमी, ये मिशमी है। डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, इसको मैं लिख देता हूं यहां पे मिरी, इसको मैं लिख देता हूं अबोर, और ये सबसे ऊपर है मिशमी। ओके, नजर आ रही है आपको? फटाफट बताओ। ये गारो, खासी, जयंतिया, गारो, खासी, जयंतिया, मिकिर, मिकिर के यहीं पे है बरेल, यहीं पे एक मिलेगी रेंगमा, रेंगमा <clears throat> दिखाऊंगा उसको, don't worry. Patkai Bum, Naga hills, उसके बाद मणिपुर पहाड़िया, लेमेटल रेंज और मिजोरम हिल्स, और उसके बाद है त्रिपुरा के अंदर त्रिपुरा की पहाड़िया। आपको नजर आ रहा है? मैं देख लेता हूं एक बार फोन में नजर आ रहा है, ठीक है, it's fine, <clears throat> शानदार है, लाजवाब। आपके पास जो एटलस होगा तो एटलस पे बना लेना बेटा, एटलस नहीं है तो बस एक बार ऐसे आउटलाइन मैप बना लेना और उस पर ही एक बार ड्रॉ कर लेना। ओके, ठीक है, अभी नदी नहीं कराऊँगा साथ के साथ, याद रखना बेटा, साथ के साथ नदी नहीं कराऊँगा, क्योंकि अगर इन्हीं पहाड़ियों में मैंने नदियाँ भी चला दी आप कंफ्यूज हो जाओगे। इसलिए पहले सारी पहाड़ियाँ, रेंजेस, उसके बाद नदियों पे चलेंगे, एक साथ नहीं करेंगे, एक एक करके करेंगे, क्योंकि अगर एक साथ हौच पौच कर दिया तो कुछ भी समझ में नहीं आने वाला। इसलिए हमारा विश्लेषण एनालिटिकल अप्रोच है, तोड़ तोड़ के देखेंगे और फिर बाद में सबको एक साथ जोड़ देंगे। ओके, तो अभी ये क्या बोल रहा है सुनो, ये रहा। अब कहता है मिकिर हिल्स के बारे में सुन लो। कहां पे है मिकिर हिल्स? असम में। कहता है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान जो असम है उसके दक्षिण में पहाड़ियों का एक समूह है ये, काजीरंगा के साउथ में काजीरंगा नेशनल पार्क। और यहां और कहते हैं कि ये कार्बी आंगलोंग पठार का भी एक भाग है। कार्बी आंगलोंग पठार अगर आ जाए तो याद रखना नॉर्थ ईस्ट। मिकिर हो गई, उसके बाद आई अबोर, अबोर हिल्स, डाफला मिरी अबोर, यहीं पे मैंने आपको अबोर हिल्स बताई थी। तो अरुणाचल प्रदेश की पहाड़ियाँ है, चीन की सीमा के पास मिलती है और मिशमी और मिरी पहाड़ियों के आसपास ही है ये। तो हमने देख लिया डाफला मिरी अबोर मिशमी, तो इसी के पास में मिशमी भी है और इसी के पास में मिरी भी है। और ब्रह्मपुत्र की एक सहायक नदी है दिबांग, और यहीं से होके जाती है दिबांग। कहां से? अबोर हिल से जाती है दिबांग, और ये दिबांग है आपकी ब्रह्मपुत्र की सहायक नदियों में से एक, ब्रह्मपुत्र। समझ में आया इतना? फटाफट बताओ, इज इट क्लियर? चले ठीक है, बहुत ही बढ़िया भाई। किसी का कोई डाउट हो तो बता देना, बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं बेटा, एक बार के में नजर नहीं आ रहे। ठीक है, चलो फिर आ जाओ यहां पे एक और आपको दिखा देता हूं मैं, सुनो, चलो मेरे साथ, ये लो देखो, अरे देखो डाफला, ये अरुणाचल प्रदेश है बेटा, ऊपर है अरुणाचल प्रदेश। डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी। इसी अबोर के ऊपर देखो दिबांग रिवर है, मैंने बोला था यहां से दिबांग रिवर होके जाती है, दिबांग। डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी। <clears throat> तो डी एम ए एम, तो डी एम ए एम, तो डी मैम के नाम से भी याद रख सकते हो, डी एम ए एम याद रखना। पहले नीचे डी है, अगर नॉर्थ से साउथ पूछते हैं सबसे नीचे डाफला, देन मिरी, देन अबोर और मिशमी। तो डी एम ए एम, जो डीएम होगा उसे सुबह सुबह उठना पड़ेगा, पूरे प्रदेश की, पूरे जिले की जिम्मेदारी है उसके कंधों पे। तो डीएम साहब को एएम जल्दी उठना पड़ेगा, डीएम साहब 12-12 बजे तक नहीं सोएंगे, तो डीएम को उठना होगा एएम पे, ठीक है। डीएम एएम हो गया, और बड़ा करके देखना चाहते हो ये लो देखो, सब आपका ही है, सब अपना ही माल समझो। डी एम ए एम, डाफला मिरी अबोर मिशमी, नजर आ रहा है ना आपको? डाफला मिरी अबोर मिशमी हो गया ये हमारा, वेल डन। एक सेकंड रुकिए, नेक्स्ट, ठीक है, सब समझ में आ रहा है। अभी चलो इधर आ जाओ, ये आ गई अरुणाचल प्रदेश की पटकई बुम। उसके बाद नागालैंड के अंदर नागा हिल्स है बेटा, ये देखो, ये ये वाली है नागा हिल्स, ये है पटकई बुम। उसके बाद आ जाओ मणिपुर, मणिपुर के अंदर है या मणिपुर की पहाड़ियां, मणिपुर पहाड़ियां, ओके, यही इस साइड ईस्ट में है मणिपुर पहाड़ियां, इधर है लैमेटल रेंज, ओके। इधर आ जाओ मिजोरम के अंदर आ जाओ आप, मिजोरम के अंदर ये देखो, मिजोरम के अंदर है Lushai range, Lushai, Lushai, L U S H A I, Lushai range है।
लुसाई रेंज, मिजो हिल्स भी, ओके। इधर है त्रिपुरा, इधर है त्रिपुरा, त्रिपुरा की पहाड़ियां है यहां पे, इसमें दिखा नहीं रखा, आपके सर को ज्यादा पता है ना, मैप वाले नहीं बना सकते। किसी दिन मैं भी अपना एक मैप बनाऊंगा जिसमें आपको ये सारी सारी छोटी छोटी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, है ना, अपने हाथ से बना के। पता नहीं कब बनेगा वो, जब तक नहीं बनता तो खुद ही बना लो। त्रिपुरा हो गया, आ जाओ अभी इधर आओ। ये देखिए आपको गारो खासी जयंतिया की कहानी दिखाता हूं मैं आपको। गारो खासी जयंतिया, ईस्ट गारो वेस्ट गारो, तो गारो ईस्ट भी है और वेस्ट भी है, खासी ईस्ट भी खासी है वेस्ट भी खासी है, देन जयंतिया, तो गारो खासी जयंतिया, ओके। उसके बाद चलो असम के अंदर आ जाओ, असम के अंदर आ जाओ। ये देखो ये मिकिर हिल्स है और ये आपकी बरेल हिल्स है, मिकिर और बरेल। असम के अंदर ही यहां पे, यहां कहीं पे आपको मिलती है पूर्वाचल, पूर्वाचल की पहाड़ियां, पूर्वाचल, पूर्वाचल की पहाड़ियां, इसमें नहीं दिखाया, उधर इधर है। यहीं पे आपको मिलेगा रेंगमा, नाम लिख लेना रेंगमा, रेंगमा पहाड़िया, पूर्वाचल पहाड़िया, मिकिर और बरेल, ये सब असम का है। जो जो मैं नाम बोल रहा हूं इससे अलग है, इससे अलग है, वो साथ के साथ लिखते रहना, ठीक है। तो मिकिर, रेंगमा, बरेल और पूर्वाचल की पहाड़ियां ये आपकी असम में है। गारो खासी जयंतिया मेघालय में है। डाफला मिरी अबोर मिशमी, डाफला मिरी अबोर मिशमी, ये लो, डाफला मिरी अबोर मिशमी अरुणाचल प्रदेश, पटकोई बूम नागालैंड की पहाड़ियां, और इनके सबके हाईएस्ट पीक के भी नाम सुनेंगे। अभी नहीं बता रहा मैं कि आप बोलोगे सर नागा का सबसे ऊंचा चोटी बता दो, बताऊंगा। अभी पहले ये तो पता चल जाए नागा कहां है, फिर नागा की चोटी लाएंगे तो नागा पे ही लिख देंगे यहां की सबसे ऊंची चोटी है ये वाली भाई सारामती है, ओके। फिर नागा हिल्स आ गई, फिर मणिपुर, पूर्वी मणिपुर पहाड़ियां, लेमेटोल रेंज आ गई, इधर आ गई लुसाई हिल्स, मिजो हिल्स, और इधर आ गई त्रिपुरा हिल्स।
समझ में आया? फटाफट बताओ, मोटा मोटा समझ में आया? जल्दी से बताओ समझ में आया या नहीं, जल्दी जल्दी से बताइए समझ में आया या नहीं। ओके आ गया। अब देखो इसको बोलते बेटा आउटलाइन मैप, इस पे हम करेंगे प्रैक्टिस। हमें पता चल गया ये है मेघालय, ये है हमारा मेघालय। मेघालय में गारो, खासी और जैंतिया, तो ये हो गई गारो, खासी और जयंतिया। चलो इधर आ जाते हैं अरुणाचल प्रदेश, सबसे ऊपर ये वाला स्टेट है हमारा अरुणाचल प्रदेश है, ये ये सब अरुणाचल प्रदेश है। यहां पे है डाफला, डाफला, उसके बाद है मिरी, उसके बाद है अबोर और फिर है आपकी मिशमी। तो इसको हम याद रखेंगे D M A M. DM साहब को सुबह सुबह उठना होगा, तो डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, ये अरुणाचल प्रदेश। यहां पे है पटकोई बुम, पटकोई बुम, ये पटकाई बुम हो गई। उसके बाद ये स्टेट है हमारा नागालैंड, ये नागालैंड है। नागालैंड में है नागा हिल्स, नागा पहाड़िया, नागा पहाड़िया है ये, नागा हिल्स है। यहां मणिपुर है, ये वाला स्टेट, इसको ये वाला स्टेट है हमारा मणिपुर। यहां पे पूर्वी मणिपुर की पहाड़िया, पूर्वी मणिपुर पहाड़िया, पूर्वी मणिपुर पहाड़िया। यहीं पे इसके वेस्ट में यहां पे आपको मिलेगा लेमेटोल, L A I M A T O L, Laimatol range. Okay, यहां पे आपका ये वाला स्टेट है मिजोरम, यहां पे है मिजो हिल्स या लुसाई हिल, लुसाई पहाड़िया। Okay, Mizo hills, Mizo hills, Mizo की पहाड़िया। यहां पे है ये, ये वाला स्टेट आपका है त्रिपुरा, त्रिपुरा की पहाड़िया।
त्रिपुरा पहाड़िया, ये आपका असम है, ये बीच वाला स्टेट है आपका असम। ओके, ये असम है पूरा का पूरा। असम के अंदर है हमारी मिकिर, सबसे पहले है मिकिर, ये है मिकिर पहाड़िया। उसके बाद है हमारी रेंगमा, मिकिर हुई, ये हुई रेंगमा, मिकिर रेंगमा। रेंगमा के बाद है यहां पे बरेल, बरेल, और यहां पे है आपकी पूर्वाचल, पूर्वाचल। फटाफट बना लो इसको, देख लो, बना लो, जो भी करना है आपको, कोई बफरिंग नहीं है मेरी ओर से, सब कुछ शानदार है। आप लोगों को नजर आ रहा है? ठीक है, नजर आ रहा है। भुवन है असम के अंदर, भुवन है, लेकिन बेटा इतना छोटा छोटा नहीं दिखा सकते। अगर आप बात करोगे भुवन, यस भुवन है, हम लिख देते हैं भुवन, असम के अंदर है ये भुवन पहाड़िया असम के अंदर है, डोंट वरी। यस, तो जब भी आप मैपिंग करोगे बेटा, बाजार के अंदर आउटलाइन मैप आते हैं, याद रखना, पचास रुपए के आ जाएंगे, सौ के आसपास, उनको हम बोलते हैं आउटलाइन मैप। आउटलाइन मैप दुकानदार से मांगना, बुक शॉप वाले से, कि इंडिया का और वर्ल्ड का आउटलाइन मैप दे दो। बस जिस दिन कुछ भी करने का मन नहीं कर रहा, एक घंटा पहले सारे टॉपिक को जैसे मैंने आज पढ़ा रहा हूं इसको रिवाइज कर लो, आधे घंटे के अंदर उस आउटलाइन मैप बिल्कुल ऐसा मिलेगा आपको, उसके अंदर ड्रॉ कर दो सबको, सारा टेंशन खत्म हो जाएगा आपका मैपिंग का। ओके, आउटलाइन मैप बोलते हैं बेटा उसको। आउट, ये जो मैप था ना, खाली आपको जो मैप नजर आ रहा था, ये आउटलाइन मैप है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं। अब आ गई मिसमी पहाड़ियां। अब तो कोई दिक्कत नहीं है मिसमी पहाड़ियों को पढ़ने में हमें। अरुणाचल प्रदेश में है, इसके उत्तर और पूर्वी हिस्से चीन को छूते हैं। मिसमी पहाड़ियां सबसे इधर है, सबसे ऊपर है मिसमी पहाड़ियां। उसके बाद है उत्तर पूर्वी हिमालय और इंडो बर्मा पर्वतमाला जंक्शन पर है।
ठीक है, इंडो, ये बर्मा यानी कि इधर आपका म्यांमार है, इधर आपका म्यांमार है, इधर आपका चाइना है, कह रहे जंक्शन पे है, इंडिया है, बर्मा है और चाइना है, इंडो चाइना जंक्शन पे है आपकी ये सारी की सारी। फिर आ गई राजमहल की पहाड़ियां, राजमहल पहाड़ियां, राजमहल कई बार पूछा गया है ये राजमहल पहाड़ियां कहां पे है। ये देखो, ये मैप आपको दिख रहा है, यहां पे है आपकी राजमहल पहाड़ियां, पूर्वी भारत में राजमहल की पहाड़ियां है। तो झारखंड में लावा और बेसाल्टिक चट्टानों से बनी है और इसको गंगा का विभाजन बिंदु माना जाता है। गंगा, गंगा जो रिवर है यहां पे विभाजित हो जाती है। तो ये बोला है कि राजमहल की पहाड़ियां झारखंड में लावा के बेसाल्टिक चट्टानों से। देखो कई बार ना थोड़ा बहुत विस्तार आप बोलोगे सर थोड़ा सा बंगाल में भी है, तो उतना 19-20 चलता है। हमें सिर्फ ये याद रखना है जब भी पूछेंगे ईस्ट से वेस्ट, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ और वेस्ट से ईस्ट, बस मोटा मोटा ध्यान रखना है। उसके बाद है अरावली। <clears throat> अरावली पर्वतमाला दुनिया के सबसे प्राचीनतम फॉल्डेड माउंटेन, अवशिष्ट पर्वत भी बोलते हैं, प्राचीनतम वलित पर्वत है ये, ओके। और इसको अवशिष्ट पर्वत भी बोलते हैं, अवशिष्ट या रेजिडुअल माउंटेन, रेजिडुअल माउंटेन भी है ये। कहां है विस्तार इसका, कोई बताएगा कहां कहां पे विस्तार है? तो इसका अर्थ है चोटियों की रेखा है ना, चोटी की रेखा है। अगर इसका लिटरली मीनिंग निकालो तो गुजरात से शुरू होके राजस्थान, हरियाणा और दिल्ली, इन राज्यों में इसका विस्तार है। फोर स्टेट्स, चार राज्यों में इसका विस्तार है। हरियाणा के अंदर है बेटा, याद रखना, हरियाणा के अंदर है, हरियाणा में है। कभी सोचो कि हरियाणा में नहीं है। क्या बच्चा हरियाणा के एक दो हिली एरिया का कोई नाम बता सकता है? कोई भी बच्चा आप में से जो जानता हो कि हाँ हरियाणा की ये पहाड़ियां अरावली का हिस्सा है, कोई ऐसा बच्चा है तो बताओ मुझे। हरियाणा में किसी एक पहाड़ी का नाम बता दो। हमारी विंध्य पहाड़ियां कहां पे है? मध्य प्रदेश। दिखा देता हूं आपको, ये आप देखिए, ये जो आपको दिख रहा है ना विंध्य पर्वत श्रृंखला, विंध्य पर्वत श्रृंखला बेटा इस बार जो मैं आपके लिए जब इंडिया मैपिंग, इंडिया Geography कराऊंगा, लास्ट ईयर मैंने आपको ओरिजिन ऑफ हिमालय बता दिया था, और लास्ट ईयर जब मैंने पढ़ाया था आपको वेस्टर्न घाट कैसे बना ये भी बता दिया था। पता नहीं मुझे अंदर से फील आ रहा है कि इस बार वो विंध्यास और सतपुड़ा को पूछ सकता है। तो इस बार के Geography India के लेक्चर में मैं आपको यह भी बताऊंगा कि ये विंध्यास कैसे बने और ये सतपुड़ा कैसे बने थे। आ जाएगा तो बढ़िया है ना, मेरे बच्चों का एक क्वेश्चन एक्स्ट्रा ठीक हो जाएगा, क्योंकि किसी किताब में तो है नहीं, किसी भी किताब में नहीं है, किसी भी किताब में नहीं है UPSC वाली तो। तो ये सब मैं आपको बता दूंगा। तो विंध्या रेंज क्या कहता है, मध्य प्रदेश में, गुजरात में, उत्तर प्रदेश और बिहार के साथ पर्वत श्रृंखलाओं, मतलब बिहार के साथ साथ कहां है, एमपी में, गुजरात, एमपी, उत्तर प्रदेश, बिहार, पहाड़ी श्रृंखलाएं है, उच्च भूमि है, पठार, पठारों की एक जटिल श्रृंखला है। इसके अंदर आपको पठार भी मिलेंगे, पहाड़ियां भी मिलेंगी, पर्वत भी मिलेंगे, सब है। और सबसे ऊंची चोटी है इसकी गुडविल पीक, सद्भावना शिखर, सद्भावना शिखर, गुडविल पीक है। ये विंध्या है, विंध्या, ओके, विंध्या, विंध्या पर्वत श्रेणी, ठीक है। क्या बोल रहे हैं, ठीक है, गुडविल पीक हो गया। चल, उसके बाद आया विंध्या के बाद आया सतपुड़ा। सतपुड़ा मध्य भारत में, विंध्या के जस्ट साउथ में है। देखो विंध्या के साउथ में है ये सतपुड़ा, ये सतपुड़ा है, ये देखिए सतपुड़ा, ये सतपुड़ा है। तो आपके विंध्यन के दक्षिण में पहाड़ियों की एक श्रृंखला है, मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से होकर गुजरती है। सबसे ऊंची चोटी है इसकी धूपगढ़। देखो इसमें क्या लिखा है बेटा, इसमें लिखा है पहाड़ियों की एक श्रृंखला है ये श्रृंखला। तो विंध्य आप नाम सुनोगे, जैसे विंध्या को हमने क्या बोला, विंध्य के अंदर पहाड़ भी है पठार भी है, तो विंध्य का ही विस्तार हम देखेंगे, विंध्य, भांडेर, कैमूर। जब सतपुड़ा की बात करेंगे, सतपुड़ा, महादेव, मैकॉल, वो सब सतपुड़ा रेंज की बात कर रहे हैं हम, वो सब इसी में आएगा, बताऊंगा वो भी। महादेव, मैकॉल क्या है, कैमूर क्या है, भांडेर क्या है, सारी आज की क्लास में है हमारी, डोंट वरी। तो सतपुड़ा रेंज हो गई, ये हमारी पर्वतों की श्रृंखला है, सबसे ऊंचा धूपगढ़ है इसमें।
ठीक है, तो विंध्य होगी हमारी, अरावली हो गई, विंध्य हो गई और सतपुड़ा हो गई। आगे चलते हैं, नीलगिरी की पहाड़ियां। नीलगिरी पहाड़ियां दक्षिण भारत में है, नीले पहाड़ों के रूप में इसको संदर्भित किया जाता है। तमिलनाडु के पश्चिमी भाग में कर्नाटक और केरल के जंक्शन पर एक पहाड़ों की श्रृंखला है। ये लो, तमिलनाडु, कर्नाटक और केरला, इनके जंक्शन पर है ये आपकी। यहां पे दक्षिण में ये रहा नीलगिरी की पहाड़ियां, ये नीलगिरी पहाड़ियां है। फिर है अन्नामलाई, अन्नामलाई हिल्स तमिलनाडु और केरल में पश्चिमी घाट में है ना, ये पश्चिमी घाट है, ये पूरा का पूरा जो आपको नजर आ रहा है ना बेटा, ये पूरा पश्चिमी घाट है, गुजरात से लेके इधर तमिलनाडु तक, गुजरात से लेके तमिलनाडु तक वेस्टर्न घाट है। तो याद रखना जो वेस्टर्न घाट है आपके छह राज्यों में विस्तार है। पहले ही बता देता हूं मैं, पश्चिमी घाट का विस्तार भारत के छह राज्यों में है। जो पश्चिमी घाट है यहां लिख लेना अलग से, पहला गुजरात, दूसरा है महाराष्ट्र, तीसरा है गोवा, चौथा है कर्नाटक, पांचवा है केरल और छठा है तमिलनाडु। ये छह राज्यों में विस्तार है पश्चिमी घाट का। वेस्टर्न घाट का विस्तार है छह राज्यों में, गुजरात से शुरू होता है और इधर तमिलनाडु तक जाता है। तो कह रहा है अन्नामलाई की जो पहाड़ियां है, तो तमिलनाडु केरल में पश्चिमी घाटों में पहाड़ों की एक श्रृंखला, इसी को एलिफेंट हिल्स के रूप में भी जाना जाता है, एलिफेंट हिल्स के रूप में। और सबसे ऊंची चोटी है इसकी अनाईमुडी, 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 ओके, अनाईमुडी इसकी सबसे ऊंची चोटी है। अगर बात करें नीलगिरी, नीलगिरी की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? दोदा बेटा है ना, दोड़ा बेटा, ये सबसे ऊंची पर्वत श्रृंखला है नीलगिरी की। और ये दक्षिण भारत की, ये दोड़ा बेटा सेकंड हाईएस्ट, सेकंड हाईएस्ट है, ये दक्षिण भारत की दूसरी सबसे ऊंची पर्वत है। फर्स्ट कौन सी है? फर्स्ट है आपकी अनाईमुडी, अनाईमुडी नीलगिरी की दोड़ा बेटा। ये मैप तो समझ में आ रहा है ना आपको, मैप स्पष्ट दिखाई दे रहा है? ओके ठीक है, अनाईमुडी दोड़ा बेटा।
अब आई कार्डमम हिल्स, इलायची पहाड़, कार्डमम हिल है ये। तो देखो ये नीलगिरी थी, देन अन्नामलाई है, उसके बाद है कार्डमम। तो साउथ से अगर नॉर्थ की ओर चले तो ये है कार्डमम, अन्नामलाई और नीलगिरी। तो किस नाम से याद रखेंगे? C A N, can, C A N, can, cardamom, Annamalai और नीलगिरी। कई बार ऑर्डर पूछ लेता है, दक्षिण भारत की इन पर्वत श्रृंखलाओं का उत्तर से दक्षिण की ओर क्रम बताइए। तो सबसे दक्षिण में है कार्डमम, उससे ऊपर है अन्नामलाई, उससे ऊपर है नीलगिरी। सी ए एन। तो कैन हिल्स के नाम से याद रख लेना, ये can, can hills, cardamom, Annamalai, Nilgiri पहाड़िया। तो दक्षिणी पूर्वी केरल में, दक्षिणी पश्चिमी तमिलनाडु में, दक्षिणी पश्चिमी घाट का, है ना, पश्चिमी घाट का दक्षिणी हिस्सा है। और कहां पे बता रहा है? केरल में और तमिलनाडु में, यहां पे है कार्डमम हिल्स। फिर आ गई पालनी की पहाड़ियां। पालनी, पालनी पहाड़ियां कहां पे है? सुनो, वेरी इंपॉर्टेंट है बेटा ये, वेरी इंपॉर्टेंट। तो कहते हैं पश्चिमी घाट का पूर्व की ओर विस्तार है, है ना, पश्चिमी घाट, ये जो पश्चिमी घाट है, कह रहे इसी का थोड़ा सा पूर्व की ओर विस्तार है। इसके पश्चिम में अन्नामलाई की श्रेणी है, उससे सटा हुआ है, और पूर्व में तमिलनाडु के मैदान है। कहते हैं कि अगर ये पालनी हिल्स है, ये पालनी है, तो इस पालनी के पश्चिम में तो है अन्नामलाई, ये पालनी है, पालनी के, कहता है पालनी के पश्चिम में है अन्नामलाई, और इस पालनी के पूर्व में है तमिलनाडु का मैदान, तमिलनाडु का मैदान। तो एक तरफ मैदानी क्षेत्र है, एक इसके पश्चिम में इधर पहाड़ी क्षेत्र है। तो ये रही हमारी पालनी हिल्स। मैं आपको बड़ा करके दिखाता हूं इसको, छोड़ो, एक एक मैप लगाया होगा मैंने, ऐसा नहीं है, हाँ ये रहा, दिखा देता हूं आपको, कुछ पहाड़ियां दिखाता हूं, रुको। ये लो बेटा, आपको नजर आ रहा है ये आई होप कि नजर आ रहा होगा, जल्दी से बताइए। ये सब मेरा, मैंने खुद से ही ड्रॉ किया है बेटा, ये सारे जो नाम दिख रहे हैं ना आपको, ये मैंने खुद ही लिखे हैं, आपको ऐसा कोई मैप नहीं मिलेगा। और ये एक एक एग्जैक्ट लोकेशन गूगल लोकेशन है। आपको पता है गूगल पे डाला मैंने, गूगल मुझे बताओ बाबा बुदन की एग्जैक्ट लोकेशन क्या है, तो गूगल ने मुझे बताया कि सर बाबा लोकेशन की एग्जैक्ट लोकेशन यही है। गूगल ने मुझे बताया कि नीलगिरी यहां पे है, एग्जैक्ट लोकेशन मुझे खुद भी पता था, लेकिन एग्जैक्टली इस वाले मैप पे मैं कहां उसको इंपोज करूं, तो बना लेना है, बिल्कुल एग्जैक्ट है और एक्यूरेट है। नजर आ रहा है ना? बहुत ही लाजवाब। अब सुनो, देखो एक एक करके। हमने देखी नीलगिरी की पहाड़ियां, है ना। नीलगिरी के दक्षिण में हमने क्या देखा? अन्नामलाई की पहाड़ियां। नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी थी डोडा बेटा, है ना, सेकंड हाईएस्ट है दक्षिण भारत की सेकंड हाईएस्ट। अन्नामलाई है, इसकी सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी, अनाईमुदी, ओके। ये दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी। इसके दक्षिण में है कार्डमम की पहाड़ियां, ओके। ये देखो पालनी है बेटा, पालनी, पालनी क्या बताया गया था? पालनी के पश्चिम की ओर कौन सी है? अन्नामलाई। और पालनी के पूर्व में देखो बेटा पूरा प्लेन है, तो कर्नाटक, इधर तमिलनाडु का मैदान है, यही लिखा है वहां पे। पालनी के पश्चिम में अन्नामलाई, पालनी के पूर्व में तमिलनाडु का मैदान। फिर थोड़ा और दिखा देता हूं मैं, थोड़ा और। यहीं पे एक और हिल है, वर्षनाथ हिल, यहीं पे लिख लेना बेटा, यहीं पे मैं उसको थोड़ा व्हाइट कर देता हूं, आप लिख लेना। यहां पे वरुषनाथ हिल्स है, यहां ये नाम लिख लेना बेटा, वरुषनाथ, याद रखना इसको। ये पालनी हुआ हमारा, ये पालनी हुआ। फिर चलो देखो ऐसे चल रहे हैं हम। यहां अगर है तो इसको और याद रख लो, कर्नाटक के अंदर है बाबा बुदन की पहाड़ियां, कर्नाटक, ये कर्नाटक है। अभी ऐसे चल रहे हैं तो ये वर्षनाथ होगी, ये पालनी होगी, ये आ गई पंचम मलाई, उसके बाद आई शेवरॉय, है ना, शिवरॉय बोलते हैं, उसके बाद है जवादी, फिर है आपकी ना, नागरी हिल्स, फिर है पालकोंडा हिल्स, फिर है वेलिकोंडा हिल्स, और फिर है नल्ला मलाई, नल्ला मलाई लिख लेना इसको, नल्ला मलाई हिल्स है ये।
बाबा बुदन, सुनो, बाबा बुदन, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम, वर्षुनाथ, पालनी, पंचम मलाई, पंचम मलाई, शेवरॉय, जावदी, नागरी, उसके बाद पालकोंडा, वेलिकोंडा और नल्लामलाई। बाबा बुदन, फिर से आंख बंद करो, आंखें बंद करो और मेरे साथ चलो। इधर कर्नाटक से चलते हैं। बाबा बुदन, बाबा बुदन, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम, वर्षनाथ, पालनी, पंचम मलाई, शेवरॉय, शेवरॉय, जावदी, नागरी, वेलकोंडा, पालकोंडा और नल्लामलाई। ठीक है, समझ पा रहे हो? दिमाग में इमेज बन रही है इन सब की या नहीं? कुछ कुछ याद हुआ ना? होगा, डोंट वरी, सब याद होगा, सबका नंबर आएगा। और यहीं पे आप देखो शेषाचलम की पहाड़ियां, आंध्र प्रदेश शेषाचलम, जिसको आप बोलते हो ना शेषाचलम पहाड़ियां, ये रही शेषाचलम, ये शेषाचलम है, ये देखो शेषाचलम। तो अगर UPSC आपसे ये नॉर्थ है और नॉर्थ से साउथ पूछ ले, नॉर्थ से पूरा साउथ पूछे, साउथ से नॉर्थ पूछे पूछे, ये ऑर्डर याद रखना। इधर भी नॉर्थ से साउथ पूछे, साउथ से नॉर्थ पूछे, ये ऑर्डर याद रखना। आ जाओ, अब इनकी मेजर पीक्स देखते हैं हम, चोटियां, माउंटेन पीक्स, पर्वत चोटियों के नाम देखते हैं हम। तो सबसे पहले नाम आप देख सकते हैं ब्रॉड पीक के नाम से, ब्रॉड पीक को इसको के थ्री, के थ्री या फाल्कन कांगरी के नाम से भी जानते हैं, कराकोरम के अंदर है ये। मैंने आपको क्या बोला था कि मैं साथ के साथ आपको कंफ्यूज नहीं करूंगा, पहले मैं आपको माउंटेन रेंज बताऊंगा। कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार, महान हिमालय, मध्य हिमालय और शिवालिक। नॉर्थ ईस्ट में चले गए थे फिर हम डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, मिकिर, रेंगमा, बरेल, पूर्वांचल, गारो, खासी, जयंतिया, पटकोई बुम, नागा हिल्स, पूर्वी मणिपुर हिल्स, लैमेटोल, मिजो, लुसाई हिल्स, त्रिपुरा हिल्स। फिर हम मध्य भारत में आ गए थे, अरावली, विंध्य, सतपुड़ा, बाबा बुदन, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम, वरुषनाथ, पालनी, पंचम मलाई, शिवरॉय, जावदी, नागरी, पालकोंडा, वेलकोंडा और नल्लामलाई। अभी ये मैंने आपको रेंजेस बताई है, हिल्स बताई है, अभी मैंने आपको ज्यादा कंफ्यूज नहीं किया। अब हम हर एक जो पहाड़ियों के ऊपर उनकी ऊंची चोटियों को देखेंगे ताकि अब आपको याद आए। तो ब्रॉड पीक है बेटा कराकोरम में, ये देखो ब्रॉड पीक। अब ये देखो गॉडविन ऑस्टिन है, गॉडविन ऑस्टिन, इसको के टू के नाम से भी जाते हैं, K two Godwin Austen eight six double one, ये कराकोरम की हाईएस्ट पीक है। और उसके बाद है गैसर ब्रूम, गैसर ब्रूम ये भी कराकोरम के अंदर है। तो कराकोरम के अंदर ब्रॉड पीक हो गई, कराकोरम के अंदर गॉडविन ऑस्टिन और कराकोरम के अंदर गैसर ब्रूम। ओके, फिर आई नंगा पर्वत, नंगा पर्वत जे एन के, ओके, यहां से होके आपकी इंडस रिवर होके बहती है, इंडस रिवर जिसको सिंधु नदी बोलते हैं, सिंधु, सिंधु नदी हो गई है। ओके, फिर साल्टोरो कांगरी, साल्टोरो कांगरी ये जे एन के में है, कराकोरम रेंज का ही विस्तार है। फिर है नुनकुन, नुनकुन याद रखना, नुनकुन ये जास्कर में हाईएस्ट है, याद रखना बेटा, जास्कर का हाईएस्ट क्या है? नुनकुन। कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, तो कराकोरम की केटू गॉडविन ऑस्टिन, इधर जास्कर की नुनकुन है, नुनकुन। उसके बाद बद्रीनाथ है ना, बद्रीनाथ ये आपकी उत्तराखंड के अंदर है, है ना, लॉर्ड विष्णु के नाम से मंदिर भी है, बद्रीनाथ का मंदिर है, famous for holy temple Badrinath, नाम सुना है ना, बद्रीनाथ, केदारनाथ, वही। अब देखो अभी हमने देखा ब्रॉड पीक, हमने देखा के टू, हमने देखा गैसर ब्रूम, हमने देखा साल्टोरो कांगरी, हमने देखा नुनकुन, हमने देखा नंगा पर्वत, हमने देखा बद्रीनाथ। बस एक और याद नाम रख लेना, नंदा देवी। ये देखे अभी हमने, ये देखो ये मैप आपको मिलेगा, आप टेंशन मत लेना, ये सारे मैप्स आपको ऐसे के ऐसे ही मिल जाएंगे। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं कि सर जो आप लिखा हुआ देते हैं सर वो दिया करिए। बेटा इस जिस बोर्ड पे मैं पढ़ा रहा हूं, पहले लैपटॉप से पढ़ाते थे तो लैपटॉप पे सेव हो जाता था लिखा हुआ, इस पे सेव होता है तो पता नहीं कोई डिफरेंट फॉर्मेट है, वो जाता ही नहीं है टेलीग्राम पे। तो ये एक टेक्निकल इश्यू है, मैंने टीम को बोल दिया है, उनसे मैं पूछूंगा कि बच्चे विद एनोटेशन चाह रहे हैं, मतलब मेरी पीडीएफ को लिखा हुआ चाह रहे हैं, तो वो मैं कैसे प्रोवाइड करूं। तो मैं आज पूछ के मैंने बोल दिया है, बता दूंगा, उसकी आप टेंशन ना ले। तो ब्रॉड पीक, के टू, गैसरब्रुम, साल्टोरो कांगरी, नोनकुन, नोनकुन जास्कर का हाईएस्ट है, इधर नंगा पर्वत है, ये बद्रीनाथ और नंदा देवी। आ जाओ, तो नंदा देवी हो गई हमारी उत्तराखंड के अंदर। फिर आया कंचनजंगा सिक्किम के अंदर, सिक्किम के अंदर तो नेपाल और सिक्किम में है। तो तीस्ता रिवर किसके बीच में है? तीस्ता रिवर तो पूर्व में है और तैमूर रिवर है पश्चिम में, उन दोनों के बीच में है आपका कंचनजंगा। और highest mountain entirely in India, अगर हम बात करें कि पूर्ण रूप से, देखो फर्क है, कराकोरम का विस्तार पाकिस्तान तक भी है इसने, लेकिन यह बोला है कि अगर ऐसा कोई माउंटेन रेंज है, अगर हम ये पूछे जो पूर्णतः भारत में है और उसका हाईएस्ट पीक कौन सा है, देन कंचनजंगा। तो highest mountain entirely in India और third highest mountain in the world, दुनिया का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है ये। उसके बाद है नौकरेक। नौकरेक क्या कहता है? गारो हिल्स के अंदर, गारो खासी जयंतिया मेघालय हाईएस्ट है नौकरेक, वहां पे नौकरेक। एक एक करके लिखते जाना बेटा, जैसे जैसे मैंने पहाड़ियां बताई थी ना आपको इंपॉर्टेंट, उन सब के अंदर लिखते चलना आप ये नौकरेक। फिर आया सारामती। सारामती किसका है? नागा हिल्स के अंदर है, नागा पहाड़िया। कहां पे थी नागा पहाड़िया, कौन बताएगा? नागा पहाड़िया कहां पर है? कहां पर है? मणिपुर में है, आसाम में है, मिजोरम में है, त्रिपुरा में है, अरुणाचल में है, कहां पे है? नागालैंड में है। वेल डन, नागालैंड में है।
फिर है ब्लू पीक, है ना, ब्लू पीक, ब्लू माउंटेन भी बोलते हैं हम, ब्लू है ना, ब्लू, ये काफी इंपॉर्टेंट है बेटा, है ना, आपको परेशान कर सकता है। ब्लू है आपका also known as Phawngpui, Phawngpui के नाम से जाना जाता है और मिजोरम हिल्स का सबसे ऊंचा पर्वत है, वो शिखर है। ब्लू माउंटेन या ब्लू पीक फैंगपुई, फैंगपुई। डन। फिर है गुरु शिखर अरावली, मैंने बताया था Mount Abu Rajasthan highest point of Aravalli range. अच्छा मुझे बताओ अरावली का विस्तार कितने राज्यों में है? अरावली का विस्तार का विस्तार कितने राज्यों में है? कितने राज्यों में है? याद रखना बेटा, मैंने राज्य पूछा है, कितने राज्यों में है। अगर यही प्रश्न मैं पूछता कितने राज्यों, कितने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में है, आया बात समझ में? इसलिए मैं बोलता हूं जब UPSC का प्रश्न पढ़े तो एक बार अंडरलाइन करे, ओवर कॉन्फिडेंस में आपसे गलत हो सकता है। अब आया ना समझ में जो मैं पूछना चाह रहा था? यस, प्रश्न को पढ़ते समय ध्यान रखें, UPSC आपको ऐसे ही ट्रैप करेगा। अभी दिल्ली आपका यूटी है, तो फिर आया गोरखनाथ। गोरखनाथ कहां पे है? Highest peak of Girnar mountain. Girnar mountain है आपके गुजरात के अंदर, और गुजरात के अंदर ही एक और है मांडव हिल्स। मांडव हिल्स भी गुजरात के अंदर है बेटा, मांडव हिल्स याद रखना, यहीं पे लिख दिया मैंने मांडव हिल्स गुजरात के अंदर है।
फिर कहते हैं धूपगढ़, ये देखो ये एमपी में है, हाईएस्ट पीक है आपकी सतपुड़ा रेंज की। कहां पे? पंचमढ़ी में, मध्य प्रदेश। बहुत खूबसूरत स्थान है पंचमढ़ी, कोई जाए तो एक बार घूम के आना। पंचमढ़ी काफी खूबसूरत है, बहुत अच्छा डेंस जंगल है। फिर उसके बाद कुद्रेमुख, कुद्रेमुख है, कुद्रेमुख, कुद्रेमुख ये नाम आपने सुना होगा, कर्नाटक में है, जिसका मतलब है हॉर्स फेस, है ना, अश्व का जो फेस है वो है। फिर है Doddabetta, Doddabetta highest point in Tamil Nadu near Udhagamandalam, जिसको आप बोलते हो ऊटी, नीलगिरी की पहाड़ियों में है। और दक्षिणी भारत में वेस्टर्न घाट का सेकंड हाईएस्ट पीक है, दूसरी सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है, चोटी है, ये मैंने बता दिया था आपको पहले भी। फिर है अनाईमुडी, अनाईमुडी अन्नामलाई हिल्स में है, located in Kerala, highest peak है आपकी दक्षिण भारत की अनाईमुडी। कौन सी पहाड़ियों में है, क्या कोई मुझे बता पाएगा अनाईमुडी कौन सी, कौन सी पहाड़ियों में है, कौन सी पहाड़ियों में है, कौन सी पहाड़ियों में है? अन्नामलाई पहाड़ियों में है। चलो फिर है अगस्त्यमलाई, ये, ये कहां पे है अगस्त्यमलाई? ये कहता है also called Ashambhu hills, Ashambhu hills के नाम से भी नाम है इनका, अशंभु हिल्स के नाम से भी जाना जाता है Agastya Malai. Extremely southern end of Western Ghat, कहां पे? केरला और तमिलनाडु दोनों में इसको आप देख सकते हैं, अगस्त्य मलाई। फिर है आपकी सैडल पीक, ये काफी इंपॉर्टेंट है, सैडल पीक है। तो हाईएस्ट पॉइंट है आपका किसका? अंडमान। अंडमान निकोबार में अगर देखें तो सैडल पीक, सैडल पीक सबसे ऊंची पर्वत चोटी है। ये अगस्त्य मलाई हो गया, ये सैडल पीक हो गया। उसके बाद है माउंट हैरियट। माउंट हैरियट किसकी है? ये थर्ड हाईएस्ट पीक है, कहां पे? अंडमान और निकोबार में। ओके, और, और सबसे ऊंची तो कौन सी थी? सैडल पीक। ये माउंट हैरियट है, माउंट हैरियट। दिखाऊंगा इन सबको, टेंशन ना लो, एक एक करके आ जाओ अभी। ओके, वेल डन, इतना आपको समझ में आया?
अभी देखना शुरू करो, फिर से देखो, तीन चार बार दिखाऊंगा, आधे नाम तो आपको ऐसे याद हो जाएंगे। ब्रॉड पीक, केटू, गेसरब्रुम, साल्टोरो, नुनकुन, नंगा पर्वत, उत्तराखंड में बद्रीनाथ, नंदा देवी, इधर कंचनजंगा, नौकरेक, सारामती, ब्लू, ब्लू माउंटेन मैंने आपको दिखाए थे। उसके बाद आ जाओ यहां पे सैडल पीक, माउंट हैरियट, और यहीं पे निकोबार में मिलेगा माउंट थुलियर, वो बताऊंगा मैं। सैडल पीक, माउंट हैरियट। आ जाओ अभी इधर आ जाओ। गुरु शिखर, अरावली, धूपगढ़, इधर पारसनाथ हिल, मलयगिरी की पहाड़ियां ओडिशा के अंदर है, मलयगिरी, नीमगिरी और महेंद्रगिरी, ये नाम याद रखना, मलयगिरी, नीमगिरी, महेंद्रगिरी। इधर धूपगढ़ हो गया, ये गोरखनाथ हो गया, यहीं पे मैंने आपको मांडव हिल्स भी बताई थी, कलसुबाई और महाबलेश्वर, ये महाराष्ट्र, ओके। उसके बाद ब्रह्मगिरी की पहाड़ियां कर्नाटक, कुद्रेमुख हो गया। उसके बाद देखिए ये आप दोड़ा बेटा, अनाईमुड़ी, अगस्त्यमलाई, ये सारी पीक आपको मैंने लिखवा दी है। आप भी एक ऐसा बेटा आउटलाइन मैप बनाना, या इसी पीडी जो मेरी आज की क्लास है ना, इसका पीडीएफ निकलवा लेना सभी लोग। अगर आप पीडीएफ निकलवा लोगे तो आपका सारा टाइम बच जाएगा। अगर आप लोग पीडीएफ निकलवाते हैं तो सारा टाइम बच जाएगा। लेके चले जाना यार पेन ड्राइव में और दे देना किसी दुकानदार को। मुश्किल से बहुत सारा तो एडवर्टाइजमेंट है इसमें, नब्बे स्लाइड है जिसमें से बीस पच्चीस स्लाइड तो unacademy के प्रमोशन वाली है, तो मुश्किल से साठ सत्तर स्लाइड है। इसमें आपको कुछ भी ड्रॉ नहीं करना, अगर हाथ से नहीं बना पा रहे तो इनको निकल लेना और उसी के ऊपर काम करते रहना। ये देखो बहुत सारी पीक्स का मैंने पूरा दे दिया आपको, पूरी पीक्स है बेटा। भारत के अंदर जितनी मेजर पीक्स है, जितने भी आपके माउंटेन पीक है, माउंटेन पीक्स है जितना भी, वो सब का सब है यहां पे। ये पूरा का पूरा, ये पूरा माउंटेन पीक्स है, पूरी की पूरी। एक एक करके दिखाता हूं मैं आपको। ये देखो, ये देखो यहां पे राकस पोशी है ना, माशरब्रुम, नंगा पर्वत है ना, हरमुख, चौखंबा, ये सब अलग अलग स्टेट के। यहां पे आपको ये दिख जाएगा जम्मू कश्मीर, लद्दाख का, फिर हिमाचल, उत्तराखंड, सब है यहाँ पे। ये सब आप देख लेना। नुनकुन मैंने आपको दिखाया था, के टू, गैसर ब्रूम मैंने आपको दिखाया था, ओके। बद्रीनाथ मैंने आपसे बात की थी, ये नंदा देवी आ जाएगा, त्रिशूल आ जाएगा, तो याद रखना ये उत्तराखंड है हमारा, तो ये सब के सब उत्तराखंड के अंदर है।
इधर कंचनजंगा हमने देख लिया, कंचनजंगा देखा, टाइगर हिल्स है, पारसनाथ हिल है, शारामती है, कलिंगोन है, गुरु शिखर है। ये फिर दक्षिण भारत का दिखा दिया मैंने, है ना। सरकाला है, सालहेर, कई बार ये पूछ लेता है सालहेर कहाँ है, ये रहा सालहेर, ये रहा। ओके, कल सुबाई हो गया, महाबलेश्वर, कुद्रेमुख, अनाईमुडी, है ना, कोट्टई माला, अगस्त्य मलाई, ये डोडा बेटा, हालांकि लिख इधर रखा है डोडा बेटा, लेकिन है इधर आपकी। कितना सारे नाम है ये आप देख लेना, ऐसे की ऐसी मैं आपको दे दूंगा। देखो थोड़ी मेहनत जरूर लगेगी, लेकिन ये बात ध्यान रखना बेटा, अगर क्वेश्चन आता है ना तो ठीक भी होगा, बाकी बच्चों का नहीं होने वाला। अगर किसी ने मैपिंग को सीरियसली नहीं लिया तो मैपिंग का क्वेश्चन नहीं बनेगा, ये बात मेरे से लिखवा लो। UPSC मैपिंग का क्वेश्चन, वो जो नाम है आपको सुने सुनाए होंगे, चिनाब रिवर का नाम, सिंधु रिवर का नाम, लगेगा कि हाँ ये सब जानते हैं, लेकिन क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं होगा। ये सारे नाम आपको सुने हुए होंगे, लेकिन अगर जो प्रैक्टिस मैं नहीं करा रहा ये नहीं करोगे तो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होगा। मैपिंग बेस्ड क्वेश्चन आसान पूछ ही नहीं रहा है UPSC, ये बात ध्यान रख लेना। इन डेप्थ में जाके पूछता है उसको, इन डेप्थ में जाके पूछ रहा है। इसलिए अगर आपने मैपिंग के दो क्वेश्चन सही कर दिए ना, अगर मैपिंग के दो क्वेश्चन सही होते तो आप ये मान के चलना कि आप गिने चुने उन 100, 200, 500, 700, 1000 बच्चों में से है, या जितने बच्चे मेरी क्लास को देख रहे हैं उन बच्चों में से है जो उस क्वेश्चन को ठीक कर पाए हैं, बाकी से नहीं होने वाला। वेल डन बेटा। Geography भी फ्री में चल रही है, हमारी एनवायरनमेंट भी फ्री में चल रही है। आप देखा करो 1:30 PM पे session रहता है मेरा मंडे से सैटरडे। Geography और एनवायरनमेंट दोनों ही फ्री करा रहा हूं, पैसा नहीं है। मैं कोई पैसा मांगा किसी से? नहीं मांगा। अच्छा, बीच में मैंने आपको एक स्लाइड दिखाई है आपको लाइट करने के लिए।
आखिर वो दिन आ ही गया। कौन सा दिन आ गया? पीडीएफ मिलेगा मेरे टेलीग्राम चैनल पे unacademy underscore Naveen Tanwar, बाकी सारे बच्चों से मांग लेना। कौन सा दिन आ गया? सुनो, आखिर वो दिन आ गया आज रात्रि। सुनो, अभी क्लास बहुत बची है बेटा, एक बजे तक क्लास चलेगी। सुनो, आज रात्रि को नौ बजे नाइन पीएम पर एक जबरदस्त session होने वाला है। मैं आपको एक ऐसा टाइम टेबल बताने वाला हूं UPSC पीटी 2022 के लिए कि टाइम टेबल में कौन से सब्जेक्ट को कितना पढ़ना है कि आप पीटी को पास कर जाए। पीटी पास करना है बेटा, क्योंकि हमें पता नहीं होता, हम में से बहुत सारे बच्चे उन सब्जेक्ट को ज्यादा टाइम दे देते हैं जिनका पीटी में वेटेज लगभग ना के बराबर है, या हम उन सारी चीजों को ज्यादा फोकस करते हैं जो कम महत्व की है। अच्छी चीजें हमारे हाथ से छूट जाती है। और लास्ट के चार महीने में एक ऐसा टाइम टेबल जो आपको ias बना सकता है, वो session आज रात के नौ बजे होगा, लेकिन वो session होगा स्पेशल क्लास पे, unacademy की स्पेशल क्लास। पहले मैंने कल उस session को साढ़े छह बजे रखा था, लेकिन बाद में मुझे पता लगा कि बैक टू बैक क्लासेस हम स्पेशल क्लास पे नहीं रख सकते, थोड़ा गैप देना होता है क्लासेस के अंदर एक डेढ़ घंटे का। तो एक session मेरा महादंगल चलता है सवा पांच से सवा छह स्पेशल क्लास पे। दूसरा session ये आज रात्रि को चलेगा स्पेशल क्लास, जो unacademy लर्नर ऐप पे चलेगा। unacademy लर्नर ऐप है, आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, अपने फोन से डाउनलोड कर लेना। ओके, यहां पे session होने वाला है। और मैं निसंदेह, जो बच्चा जरा भी सीरियस है, जरा सा भी सीरियस है, जो मैं टाइम टेबल दे रहा हूं ये मेरा खुद का एक्सपीरियंस है। और बहुत सारे ऐसे बच्चे जो सिलेक्ट हुए हैं, मेरे बहुत सारे ऐसे बच्चे जिन पे मैंने इस स्ट्रेटजी को अप्लाई किया है। तो ये बहुत ही हंड्रेड परसेंट टेस्टेड टाइम टेबल है। अगर आप बच्चों ने आने वाले चार महीने इस टाइम टेबल से पढ़ाई कर ली तो ias बनोगे, पीटी तो पास कर जाओगे। पीटी तक का तो मैं बताता हूं, पीटी पास कर जाओगे। तो ये दिन आ गया, आज रात्रि नौ बजे हम स्पेशल क्लास पे मिलेंगे। अब आगे चलते हैं। मैंने आपको बताया था पश्चिमी हिमालय, पूर्वी हिमालय, बीच में नेपाल वाला पार्ट मैंने आपको नहीं कराया था, ये देख लो, आ सकता है कभी भी, ये नेपाल वाला पार्ट आ सकता है।
ये नेपाल वाला पार्ट है बेटा। कुछ रेंजेस को हम याद रखेंगे। देखो कंचनजंगा तो आपको याद है ना, कंचनजंगा सबसे पूर्व में थी, कंचनजंगा सिक्किम, ये कंचनजंगा है। ओके, अभी हम चलते हैं नेपाल के अंदर भी तो है ना, शिवालिक हिमालय है, ग्रेटर हिमालय नेपाल में भी है। अभी जो UPSC क्वेश्चन पूछ सकता है वो ये पूछ सकता है कि नेपाल के अंदर या मध्य हिमालय के अंदर, नेपाल के अंदर कौन कौन सी पर्वत श्रेणियां है। या तो पर्वत श्रेणियां पूछ लेगा आपसे, या उन पर्वत श्रेणियों का पश्चिम से पूर्व की ओर या पूर्व से पश्चिम की ओर आपसे क्रम पूछने वाला है। ये क्रम याद रखने वाले हैं अभी, बहुत शानदार इसको तरीके से याद रखेंगे। सुनो, ये देखो धौलागिरी, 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 धौला। फिर है अन्नपूर्णा। अन्नपूर्णा बेटा भारत के अंदर नहीं है, याद रखना, धौलागिरी, अन्नपूर्णा। ओके, और उसके बाद है मनसालू, मनसालू। ओके, उसके बाद है गणेश, उसके बाद है शीशा पेंगमा, उसके बाद है गौरी शंकर, गौरी शंकर, उसके बाद है एवरेस्ट, एवरेस्ट, और है मकालू, मकालू। लेफ्ट में क्या है? धोला। देखो भारत में था वो धौलाधार रेंज, ये है धौलागिरी। याद रखना जो भारत में हमने पढ़ा था धौलाधार पढ़ा था, यहां पे है धौलागिरी, धौलागिरी, अन्नपूर्णा, उसके बाद मनसालू। अगर बीच में ये शीशा पेंगमा याद नहीं होता तो छोड़ देना, अगर ये शीशा पेंगमा याद नहीं भी हो रहा तो छोड़ देना, ये नहीं पूछेगा, ये मैं बता रहा हूं कि शीशा पेंगमा नहीं पूछेगा, ये मेरी गारंटी है, ये वाला नाम वो नहीं पूछने वाला। धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गणेश, गौरीशंकर और माउंट एवरेस्ट और मकालू, और ईस्ट में है हमारा कंचनजंगा। चलो फिर से बताएं आपको, धौलागिरी सबसे पहले धोला, धौलागिरी, सेकंड है अन्नपूर्णा, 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 उसके बाद है मनसालू, मनसालू, ओके, उसके बाद है आपका मनसालू के बाद है गणेश, फिर है गौरी शंकर, गौरी शंकर, उसके बाद है आपका एवरेस्ट, और सबसे इधर है आपका मकालू। धोलागिरी, धोलागिरी, अन्नपूर्णा, मसालू, मनसालू, गणेश, गौरी शंकर, है ना, उसके बाद एवरेस्ट और उसके बाद मकालू। या तो वो ये से ये ऑर्डर पूछने वाला है या वो इधर से इधर वाला ऑर्डर पूछने वाला है। तो कैसे याद करोगे इसको? ओके, तो दम लगाकर, है ना, इस बार दम लगा के आपको क्या पढ़ना है? जीएस पढ़ना है, दम लगाकर जीएस पढ़ना है। ओके, क्योंकि ए, एक तरफ एवरेस्ट है और एक तरफ माउंट एवरेस्ट और एक तरफ गणेश और फिर बाद में है आपका मकालू। या आप ऐसे याद रख सकते हैं धोलागिरी, अन्नपूर्णा, मसालू, मनसालू, आलू से याद रखो अन्नपूर्णा, आलू, मसालू, बस लास्ट में याद रखना सबसे उधर है मकालू और सबसे इधर है धोलागिरी। थोड़ा सा क्योंकि इंडिया में नहीं है तो आप इन शब्दों से थोड़ा परिचित नहीं हो, लेकिन मैं आपको ये कहूंगा अपनी कॉपी में बना लेना ऐसा का ऐसा ही नेपाल का, और ऐसे ही याद रख लेना धोलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गणेश, गौरीशंकर, एवरेस्ट और मकालू। याद रहेगा आपको? जल्दी से बताओ मुझे। देखो मुझे तो याद है, बहुत सारी चीजों की बेटा ट्रिक नहीं बनती ना, सब चीजों की ट्रिक्स भी नहीं बनती, ऐसे ही याद कर लो। धौलागिरी, अन्नपूर्णा, मनसालू, गणेश, गौरीशंकर, है ना, गणेश और गौरीशंकर तो एक साथ ही याद रख लेना, गणेश जी और गौरी और शंकर, भगवान शिव, मां गौरी, उनके बेटे गणेश, ऐसे ही याद हो जाएगा। फिर एवरेस्ट और मकालू। वेल डन, बहुत ही लाजवाब, बहुत ही उम्दा।
बच्चे बोल रहे सर ये हिंदी की एटलस बुक में नहीं है। बेटा ये अंग्रेजी की एटलस बुक में भी नहीं है, बात हिंदी की है ही नहीं। मैं इसलिए तो हूं भाई, मैं आपके सामने किस लिए हूं? देखो मैं आपके सामने इसलिए हूं, अगर मुझे यह पता होता कि किताबों से पढ़ के ias बच्चे खुद बन जाते तो मुझे पढ़ाने की जरूरत ही क्या थी बेटा। आप ये बताओ, डबल काम क्यों करना? पता चल रहा है किताबों में सब कुछ है, आप पढ़ लो बन जाओ, लेकिन किताबों की दुनिया से UPSC बाहर आ गया तो वो कौन सी दुनिया है, वो क्या पूछ सकता है, उसका दर्शन या उसका जो नॉलेज है उसी के लिए मैं हूं बेटा। जो आपको कहीं नहीं मिलेगा वो इधर मिलने वाला है, इसलिए परेशान ना हो। ओके, अभी आपका आपसे एक प्रश्न है, आप मुझे कौन बच्चा बताएगा ब्लू माउंटेन कहां पे है? ब्लू माउंटेन किधर है? ब्लू माउंटेन किधर है? कौन बच्चा जवाब देगा? मुझे जवाब चाहिए। ब्लू माउंटेन बताइए मुझे कहां है। मैक्सिमम बच्चों का जवाब सही आ रहा है कि सर ब्लू माउंटेन मिजोरम है। नीलगिरी वाला कौन है ये बच्चा? नीलगिरी को ब्लू माउंटेन, बेटा ब्लू माउंटेन इधर कहीं और है, मिजोरम में है। Geography की मुझे नहीं पता, शायद 8-10 क्लास हो चुकी है, देख लेना, है ना। बाकी बच्चों बता दो, Geography की 8-10 क्लास हुई, एनवायरनमेंट की अभी 4 जनवरी से हमने शुरू किया है Geography और एनवायरनमेंट का बैच यूट्यूब के ऊपर, आप उसको आओ देखो। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं एक भी ऐसा कंसेप्ट नहीं आएगा, चाहे वो Geography का हो चाहे एनवायरनमेंट का हो, जो हमारी इस क्लास से, लाइव क्लास से बाहर होगा, कोई भी नहीं होगा, ना Geography में ना एनवायरनमेंट में। मिजोरम में है, मिजोरम के अंदर है। अच्छा सारामती किधर है? सारामती, सारामती किधर है? सारामती किधर है जरा बताइए तो सही। सारामती किधर है? सारामती किधर है? सारामती, सारामती मणिपुर में नहीं है बेटा, त्रिपुरा में, त्रिपुरा में भी नहीं है। कुछ बच्चे त्रिपुरा बोल रहे हैं, नागालैंड के अंदर है। ओके, तो ये नेपाल वाला याद रख लेना, फिर से मैं बोलता हूं, नेपाल वाला फिर से एक बार याद रख ले, धौलागिरी मनसालू, ओके, धौलागिरी मनसालू, अन्नपूर सॉरी धौलागिरी अन्नपूर्णा मनसालू, गणेश, गौरीशंकर, एवरेस्ट और सबसे उधर है मकालू। आगे चलते हैं यहां से, अब आते हैं mountain passes in India. Bharat के अंदर पासेस की बात करते हैं, माउंटेन पासेस। जम्मू कश्मीर के अंदर बात करते हैं अभी। देखो कितना स्ट्रक्चर्ड क्लास में ले रहा हूं। सबसे पहले पहले मैंने आपको रेंजेस बताई, ओके, आपको ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो। उसके बाद मैंने आपको पीक्स बताई ताकि आपके उन, देखो पहले माउंटेन जान लेंगे तो उनके ऊपर ले जाके उनकी चोटियों को बिठा देंगे। अब माउंटेन जान लिए, पीक्स जान लिए, अब हम जानेंगे पासेस को, पासेस को, दर्रे। सुनो तो अभी हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर के अंदर है अगहिल पास, अगहिल पास, बुर्जिल पास, कराकोरम पास और जोजिला पास, पेंसिला पास और बनिहाल पास। देखो ला का मतलब भी, एल ए का मतलब भी पास ही होता है, याद रखना। कौन सा है? अगहिल पास, बुर्जिल पास, कराकोरम पास, जोजिला पास, पेंसिला पास और बनिहाल पास। इस बनिहाल पास के अंदर ही आपकी जवाहर टनल है। और जो ये पेंसिला पास है इसको गेटवे टू जास्कर बोलते हैं। जास्कर में एंट्री गेटवे है उसका, पेंसिला। नाम याद रखने हैं, अगहिल बुर्ज हिल है ना, अगहिल बुर्ज हिल, बुर्ज हिल, कराकोरम, जोजिला, पेंसिला और बनिहाल, ये जम्मू कश्मीर के पासेस है। दूसरा ये देखो, अब आप बोलोगे सर कहां कहां है, हमें तो जरा दिखाइए तो सही। अरे ये लीजिए, आपकी खिदमत में पेश है, ये लीजिए आपकी खिदमत में पेश कर दिया है एक शानदार बेहतरीन मैप। ये लीजिए, ये लीजिए। अभी मैंने क्या बोला आपको, अग हिल, बहुत सारे हैं बेटा, देखो कितने सारे पासेस है, सब याद नहीं करने, कुछ कुछ याद करने हैं, कुछ कुछ है ना।
अगहिल पास, ये देखो अगहिल पास है, कराकोरम पास है। ओके, अगर आपको याद रखना है, यहां पे एक और मैंने लिख दिया यांगी द्वार, ये नहीं पूछेगा, मैं जो पूछेगा वो ही बता दिया। ओके, अब आप बोलोगे सर आपको कैसे पता इतने सारों में से ये नहीं पूछेगा और ये पूछेगा? देखो मेरा एक खुद का UPSC को लेके एक गहरा एक्सपीरियंस है, नजरिया है। जिन बच्चों को लगता है जो सर बता रहे हैं सिर्फ उतना ही याद करना है तो मेरे जितना याद कर लेना, बाकी तो पूरी आपकी खिदमत में पेश है ना। देखो अगर आप में से किसी को लगता है मैं ये सारे याद कर लूंगा तो कर लो, आपको सबका ऑप्शन भी है। तो ये देखो उसके बाद आया ये बुर्जिल पास, बुर्जिल पास, चोरबात, चोरबट पास आ गया, पीर पंजाल पास आ गया, जोजिला पास आ गया, बनिहाल पास आ गया। ओके, अभी यहीं पे हम हिमाचल प्रदेश में, क्योंकि अभी तो जम्मू कश्मीर को देख रहे हैं, हिमाचल में नहीं जा रहे अभी हम। यहां पे चांगला है बेटा, चांगला, चांगला, चांगला और जाराला। अघिल याद रखना, कराकोरम याद रखना, इधर बुर्जिल याद रखना, ज्यादा से ज्यादा चोरबट भी याद रख सकते हो। जोजिला, बनिहाल, पीर पंजाल, ये अक्सर हमारे न्यूज़पेपर में भी चर्चा में रहते हैं, ये तीनों, इनको याद रख लेना। ओके, और यहां से जाराला को डन, चांगला, जाराला। अभी हिमाचल प्रदेश में मत जाओ बेटा, अभी हम इधर जम्मू कश्मीर में और लद्दाख के अंदर ही घूम रहे हैं, स्टेट वाइज पास करेंगे। इधर उतना ही देखो जितना मैं दिखा रहा हूं, ज्यादा क्यों देख रहे हो, शांत हो जाओ, ये नहीं देखना, इस, इसको शांत करो, चुप। UPSC का फॉर्म बेटा नहीं आया अभी, आ, शायद दस, दस फरवरी के आसपास तक आ जाएगा। ओके, फिर चलते हैं, आ जाओ आगे चलते हैं। अभी ये हो गए हमारे। ओके, तो यहां पे भी देखो वही दिखाया मैंने, ये अगहिल है, ये बुर्जिल है, जोजिला, बनिहाल, कराकोरम, खुरदंग, सासर, पेंसिला। ये अभी आ जाओ, अभी हिमाचल प्रदेश के अंदर चलते हैं। हिमाचल में बाड़ालाचा है ना, बाड़ालाचा, बड़ा लाचा पास है। दूसरा है रोहतांग पास, रोहतांग दर्रा, और फिर है शिपकीला, शिपकीला। तो कहीं ला है कभी पास है, तो बात एक ही चीज है, ला हो या पास हो। देखो बड़ा लाचा है हिमाचल प्रदेश और लद्दाख को बीच में कनेक्टिविटी देता है, और रोहतांग पास है हिमाचल प्रदेश के अंदर ही है, बहुत अच्छा टूरिज्म डेस्टिनेशन है, लोग बाग जाते हैं घूमने के लिए। ओके, और फिर शिपकीला है इंडिया तिब्बत बॉर्डर पे, शिपकीला। आ जाओ, ये देखो दिखाते हैं आपको, ये आ जाओ, बारालाचा पास हिमाचल प्रदेश की बात कर रहे हैं, और रोहतांग पास की बात कर रहे हैं, शिपकीला पास। बाकी को याद रखने की जरूरत नहीं बेटा, इतना इतना याद रखोगे, एलिमिनेशन मेथड स्ट्रांग करना है बस हमें। ये तीन चार को याद करने से हम एलिमिनेट कर पाएंगे, जो गलत ऑप्शन है उसको बाहर कर देंगे। अगर मैं आपसे अभी पूछता हूं, आप मुझे बताइए अगहिल पास किधर है? अगहिल पास किधर है? अगहिल, A G H I L, Aghil pass, कौन बच्चा बताएगा अघिल पास किधर है? ठीक है, तो आपको पता चल गया ना अभी, तो बस इतने से ही काम हो जाएगा। ये हो गया हमारा। अब आ जाते हैं उत्तराखंड के अंदर। उत्तराखंड माना पास, माना नीति और लिपू लेख, माना नीति लिपू लेख। तो माना किधर है? माना है इंडिया तिब्बत बॉर्डर पे, इसी को हम डुंगरीला है ना, डुंगरीला के नाम से भी जानते हैं। नीति पास इंडिया तिब्बत, और जो लिपू लेख पास ये भी इंडिया तिब्बत बॉर्डर पे है। माना नीति लिपुलेख, माना नीति लिपुलेख, डुंगरीला है ना। अरे एक शब्द है ना डूंगर, डूंगर का मतलब आप जानते हो ना? अरे बहुत सारे लोगों का नाम डूंगर होता है, डूंगर सिंह। डूंगर का मतलब पता है किस बच्चे को पता है डूंगर का मतलब क्या होता है? डूंगर बहुत सारे लोगों के नाम होते हैं। डूंगर सिंह कौन बच्चा बताएगा, देखते हैं किस बच्चे को पता है डूंगर सिंह का मतलब क्या होता है। अच्छा नहीं पता, अरे डूंगर का मतलब नहीं पता। डूंगर का मतलब होता है पहाड़, डूंगर का मतलब होता है पहाड़, डूंगर का मतलब होता है पहाड़, डूंगर का मतलब होता है पहाड़। चलो कोई बात नहीं, राजस्थान में बड़े कॉमन है ये नाम, है ना, डूंगर नाम काफी कॉमन है राजस्थान के अंदर। ठीक है, चलो तो माना नीति लिपुलेख कहां मिलेगा? माना नीति लिपुलेख ये रहा, ये ये रहा, ये उत्तराखंड है बेटा, ये उत्तराखंड है, यहां पे माना नीति लिपुलेख। ओके, फिर है सिक्किम के अंदर, सिक्किम के अंदर चलते हैं हम। सिक्किम में है नाथुला इंडिया तिब्बत पे, और जेलेपला ये भी इंडियन इंडिया और तिब्बत पे, ये ला नाथुला और जेलेपला, नाथुला और जने जेलेपला। अभी आप ऐसे ही रखना कि जो सिक्किम है बेटा ये जस्ट लाइक नोज शेप है ना, जैसे इंसान की नोज नहीं होती चेहरे से थोड़ा बाहर की ओर निकली हुई, तो इसी नाथुला में, इसमें नाथुला है, ओके, और इसी में ही जेलेपला, नाथुला और जेलेपला इंडिया और तिब्बत के बीच में। याद रहेगा ये भी आपको, अभी तो बिल्कुल याद रखने वाला है। अभी मैंने नोज से तो आपको याद रहेगा अभी, है ना, नोज जैसे बाहर की ओर इंसानों की नोज निकली रहती है। फिर आते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश बॉमडीला, बॉमडीला, बुमला और टुंगा पास, दिहांग पास। बॉमडीला, बुमला, टुंगा और दिहांग। तो दिखाते हैं आपको बॉमडीला, टुंगा, दिहांग और ये, आ जाओ।
ये देखा, बॉमडीला, बॉमडीला, ओके, बुमला, टुंगा, ओके, दिहांग और दीफू, ये अरुणाचल प्रदेश के हैं। इनको आपको याद करने के लिए बेटा एफर्ट नहीं लगाने, पता है क्या होता है, मैपिंग कैसे सीखी जाती है, रटने से नहीं, बार बार देखने से। ये बिल्कुल पता है बेटा कैसा है, बिल्कुल कैसा है, मैं आपको किसी अजनबी शहर में लेके चला गया, ओके, आप घर से ही नेट पे देखो, अच्छा वहां एक किराने वाले की दुकान है और वहीं पे जलेबी वाला है फेमस, नाथुराम की जलेबी, जलेबी वाले के बाजू में नेट पे ही देख रहा हूं मैं, वहां से 20 मीटर लेफ्ट पे एक गली जाएगी, है ना, वो वो चौड़ा रास्ता कहलाता है, उस चौड़ा रास्ता में 10 दुकान छोड़ के, ऐसे कभी आप मैप को याद नहीं कर सकते। आप उस शहर के अंदर चले जाओ और उस शहर को घूमो, बस सिर्फ घूमो और देखते चलो, अरे वाह अरे वाह, याद हो जाएगा। तो मैपिंग भी सेम है बेटा, लोकेशंस रट नहीं सकते, उनसे होके गुजरना होगा आपको। बस आप ये मन में जब पासेस पढ़ रहे हो तो ये सोचो अब मैं यात्रा कर रहा हूं हिमालय की, अभी मैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख में हूं, ओके मुझे अघिल नजर आ रहा है, मुझे करा कराकोरम नजर आ रहा है, मुझे पेंसिला नजर आ रहा है। अब मैं हिमाचल प्रदेश में हूं, मुझे रोहतांग, बड़ा लाचा और शिपकिला नजर आ रहा है। उत्तराखंड के अंदर हूं मैं, मुझे माना, नीति, लीपुलेख नजर आ रहा है। मैं अभी सिक्किम के अंदर गया तो ओह सिक्किम के अंदर तो नाथुला और जलेपला है। चलते हैं अभी अरुणाचल प्रदेश की ओर, बॉमडीला, बुमला, टोंगा, दीफू, ये सब नजर आ रहा है। दिमाग पे जोर नहीं डालना, एंजॉय करो इसको, ठीक है। हालांकि जो मेरा एमसीक्यू का session हो रहा है ये सब करा चुका, एमसीक्यू भी पूछे हैं मैंने इन्हीं सब पे, कौन सा पास कौन से राज्य में है, किससे कौन। कल वाला जो session था वो किसके ऊपर था, जो कल वाला हमने session लिया है भूगोल का महादंगल, इन्हीं के ऊपर था वो सब का सब। अब घाट्स आ गए, घाट भी है ना, पासिस को घाट बोलते, दक्षिण भारत में मध्य भारत में हम घाट बोलते हैं, उत्तर में हम उनको क्या बोल रहे हैं, पास, ला, दक्षिण मध्य में उनको हमने बोला है घाट। सबसे है गोरम घाट, गोरम घाट तो अरावली के अंदर है, राजस्थान के अंदर गोरम घाट, गोरम, गोरम घाट है।
गौरम घाट। चलो फिर है असीर, असीरगढ़, असीरगढ़, असीरगढ़ है ये हमारा, ये मध्य प्रदेश में है, जो क्या करता है, नर्मदा और तापी की वैली को आपस में कनेक्ट करता है, है ना। ये नर्मदा है, ये नर्मदा है, ओके, ये तापी है और बीच में सतपुड़ा है। तो इनको नर्मदा और तापी की घाटी को कनेक्ट करने वाला जो पास है, इनको जो जोड़ता है, उसका नाम है असीर घाट, असीरगढ़, असीरगढ़। पास बेसिकली क्या है, एक पासेज है, एक रास्ता है, उसको हम पास बोलते हैं, ठीक है। फिर है थाल घाट, हमारा जो पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट ये इसमें भी है, यहां पे भी आपको पासेज देखने को मिलेंगे, यहां पे भी पास मतलब रास्ता, ये आपको ज्योग्राफी में दर्शाया। ज्योग्राफी के अंदर बेटा पासेज को दर्शाने का सिंबल ये होता है। चलो, तो थाल घाट है, सबसे ऊपर है थाल घाट, उसके नीचे है भोर घाट, उसके बाद नीचे है पाल घाट। थाल घाट, भोर घाट, पाल घाट। तो कहता है थाल घाट क्या है, महाराष्ट्र को कनेक्ट करता है किससे, कोलकाता से। महाराष्ट्र में मतलब मुंबई को, मुंबई को किससे कनेक्ट किया इसने, कोलकाता से। फिर है भोर घाट, महाराष्ट्र को यानी कि मुंबई को कनेक्ट करता है चेन्नई से। मतलब यहां अगर आपका मुंबई है, इधर मुंबई है, ये मुंबई है, तो इधर मुंबई को किससे कनेक्ट कर रहा है, कोलकाता से। एक मुंबई को किससे कनेक्ट कर रहा है, चेन्नई से। रास्ता है भाई, इधर अगर आपका माउंटेन रेंज हो गया, इसमें कहीं से तो रास्ता आएगा ना निकलने का, आर पार। फिर है पालघाट, पालघाट केरल है, चेन्नई को कोचीन से कनेक्ट करता है, इधर चेन्नई और कोचीन को कनेक्ट करता है। असीरगढ़ किधर है बताओ मुझे, असीरगढ़, असीरगढ़, असीरगढ़ बताओ मुझे, मैं आपके सामने खड़ा हूं डूंगर बन के, बताओ मुझे। एमपी, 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 ठीक है, बहुत ही शानदार, ठीक है, बहुत बढ़िया, एमपी में है, शानदार। नर्मदा तापी को जोड़ता है, बहुत ही बेहतरीन।
अब प्लेट्यू देखेंगे, पठार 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 है हमारे प्लेट्यूज। मालवा का पठार, मालवा पठार है। उसके बाद है हमारा बुंदेलखंड पठार, बुंदेलखंड का पठार है। उसके बाद है बघेलखंड पठार, बघेलखंड। ये पठारों के नाम देखने को मिलेंगे आपको। छोटा नागपुर है ना, छोटा नागपुर। उसके बाद है शिलोंग, शिलोंग का पठार है। उसके बाद है दंडकारण्य, दंडकारण्य। उसके बाद है दक्कन का पठार। उसके बाद है तेलंगाना पठार और उसके बाद है कर्नाटक का पठार। ये सब आठ नौ पठार अभी हम देखने वाले हैं। मालवा पठार आ जाओ, नजर आ रहा है आपको? अभी करते हैं सारे के सारे पठार। अभी माउंटेन रेंजेस को ध्यान में रखना बेटा, जो माउंटेन रेंज कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, पीर पंजाल, धौलाधार, उसके बाद हमारा महान हिमालय और शिवालिक हिमालय नॉर्थ ईस्ट, उनके साथ साथ ही देखेंगे अरावली, विंध्य, सतपुड़ा, बाबा बुदन, नीलगिरी, अन्नामलाई, कार्डमम, पालनी, वर्षनाद, पंचम मलाई, शिवरॉय, जावदी, नागरी हिल्स, वेलकोंडा, पालकोंडा, नल्लामलाई, ये सब दिमाग में अभी होना चाहिए। अभी आपको मालवा का पठार, ये देखो, ये मालवा का पठार है, मालवा, ये मालवा का पठार है, मालवा, ये वाला पूरा का पूरा ये मालवा है। इसके जस्ट बाजू में है ये बुंदेलखंड, बुंदेलखंड। अभी UPSC पूछेगा कि इधर से जा रही है आपकी अरावली, ये आपकी अरावली है, जा रही है ना अरावली, और यहां से आपकी जा रही है विंध्यन, ये आपकी जा रही है विंध्यन। तो वो पूछ लेगा अरावली और विंध्यन के बीच में कौन सा पठार है, तो ये देखो मालवा का पठार है। तो इसलिए माउंटेन रेंजेस को दिमाग में लेके चलना ताकि आप एलिमिनेट कर पाओ।
ठीक है, तो ये हो गया हमारा मालवा, ये वाला मालवा हो गया, ये हो गया बुंदेलखंड, ये बुंदेलखंड है। इसके बाद ये वाला है बघेलखंड, बघेलखंड, ये बघेल है, ठीक है। उसके बाद है छोटा नागपुर का पठार। इस छोटा नागपुर के पठार में आपको बहुत सारे पठार, हजारीबाग का पठार, रांची का पठार, ये सब मिलेगा इधर ही आपको, छोटा नागपुर का पठार। ओके, अभी चलते हैं शिलोंग, ये आ गया शिलोंग, शिलोंग, ये शिलोंग का पठार है। अभी UPSC पता है क्या चालाकी कर सकता है, हमने बोला ईस्ट से वेस्ट, वेस्ट से ईस्ट, ईस्ट से वेस्ट, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ। हम याद कर रहे हैं माउंटेन रेंजेस को। UPSC चालाकी के साथ क्या कर सकता है, माउंटेन रेंजेस का और प्लेट्यूज का कॉम्बिनेशन दे सकता है। समझ गए? यहां पे वो लिख देगा क्या, मिकिर पहाड़िया। सपोज करो यहां पे उसने लिख दिया आ, रेंगमा की पहाड़िया लिख दिया, रेंगमा लिख दिया, फिर वो शिलोंग पठार का नाम दे देगा, फिर अचानक से बघेलखंड का नाम दे देगा, फिर वो अरावली का नाम दे देगा और पूछ लेगा इन पठारों और पर्वतों का या पहाड़ियों का पश्चिम से पूर्व, उत्तर से दक्षिण, दक्षिण से उत्तर क्रम बताइए। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूं कि माउंटेन ऐसे बेटा कंपार्टमेंट करके कि नहीं माउंटेन रेंज अलग है, अभी धरती पे तो सब एक साथ ही है ना, तो आप भी सबको एक साथ लेके देखा चलो। एक बच्चा बोल रहा है कि सर मुझे भूख लगी है, मैं जाऊं? नहीं, नॉट अलाउड। अभी इस क्लास से कोई नहीं जाएगा जब तक मैं हूं। अरे मैं भी तो सिर्फ पानी पी के काम चला रहा हूं भाई, और सुबह आठ बजे उठते ही भूख नहीं लगती भाई, है ना। अभी उल्टा हो रहा है, टीचर ज्यादा मेहनत कर रहा है, बच्चा कम कर रहा है, ऐसा कैसे चलेगा? कोई नहीं जाएगा इस क्लास को छोड़ के, यहीं रहेंगे। गेट बंद कर दो। अब बोलोगे गेट तो है ही नहीं, कौन से बंद करे? ये वर्चुअल गेट है, ये मॉरल गेट्स है, ठीक है, कोई बाहर नहीं जाने देंगे, है ना। मेरे सभी बच्चों के मम्मी पापा भाई बहनों से मैं अपील करता हूं कि आप अपने बच्चों को कमरे से बाहर ना निकलने दें, उनको उनकी टेबल पे ही बिठाए रखें, ठीक है। सबसे अपील है मेरी, कोई ना निकलने दे इन बच्चों को, जहां बैठे हैं उनको वहीं रखो।
चले उसके बाद आया हमारा डेक्कन प्लेटू। डेक्कन प्लेटू, ये देखो दक्कन का पठार आ गया, दक्कन का पठार, ठीक है। दक्कन के पठार के थोड़ा इधर आप देखो दंडकारण्य, दंडकारण्य, दंडकारण्य प्लेटू है ये, ओके। इस दक्कन के जस्ट नीचे है कर्नाटक का पठार, कट, कर्नाटक का पठार, और यहां पे है तेलंगाना का पठार, ये तेलंगाना है। मालवा, बुंदेलखंड, बघेलखंड, छोटा नागपुर का पठार, शिलोंग का पठार। मालवा के जस्ट नीचे दक्कन का पठार, दक्कन के पठार के नीचे कर्नाटक का पठार, कर्नाटक के पठार के बाजू में है आपका तेलंगाना का पठार, और उधर छोटा नागपुर और तेलंगाना के बीच में कौन सा है? दंडकारण्य का पठार, ठीक ना। अभी क्या कर सकते हैं यार, अपील ही कर सकते हैं कि पढ़ने दो अपने बच्चों को, इनको हिलने नहीं देना। बहुत बढ़िया। पीडीएफ मिलता है बेटा, मेरी सारी क्लासेस का, सारी यूट्यूब क्लासेस का पीडीएफ मिलेगा आपको, ठीक है। बहुत ही शानदार। फिर आते हैं ग्रेट प्लेन्स। ग्रेट प्लेन्स पे चलते हैं, प्लेन्स मैदान है ना। तो the great plains of north India, great plains of north India. तो सबसे पहले हमने क्या देखा, देखो अभी तक हमने सबसे ऊपर देखा हिमालय, हिमालय, ओके। हिमालय के बाद हमने प्रायद्वीपीय भारत देखा। तो हिमालय और प्रायद्वीपीय भारत के बीच में है ग्रेट प्लेन्स। तो इसने बोला देखो ये तो है आपका, ये तिब्बत का पठार है, ये तिब्बत का पठार है। तिब्बत के पठार के बाद हिमालय आता है, हिमालय में ग्रेट हिमालय, मिडिल हिमालय और शिवालिक आ गया। और अभी हम ऐसे चल रहे हैं बेटा, यूजुअली हम कैसे देखते हैं, यूजुअली हम ऐसे देखते हैं, हम सामान्यतः ऐसे देखते हैं कि यहां पे तिब्बत का पठार है, फिर ये हिमालय है और फिर ये मैदान है। अभी इसी को मैंने ऐसे पलट दिया तो सबसे पहले तिब्बत आ गया, ये वाला तिब्बत, इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमा दो, 90 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज घुमाते ही ये वाली शेप आ जाएगी। तो ये तिब्बत हो गया, ये हिमालय, ये शिवालिक। उसके बाद ये मैदान शुरू हुआ, मैदान शुरू हुआ। मैंने बताया था ना, हिमालय टेथिस से बना है हिमालय, तो हिमालय बना तो पूरा का पूरा टेथिस से हिमालय थोड़ा ही ना बन गया। टेथिस में अभी सेडिमेंट आया, हिमालय बनता गया, हिमालय से नदियां अपने साथ क्या लेके आती रही, सेडिमेंट्स लेके आती रही, टेथिस सी को भरना शुरू कर दिया। तो आज हम कहां पे है, सिंधु गंगा के मैदान में। तो ये मैदान है और उसके बाद फिर क्या शुरू हो गया, ये प्रायद्वीपीय भारत शुरू हो गया, प्रायद्वीपीय उच्च भूमि। तो इसको एक बार मोटा मोटा दिखा देता हूं मैं, सुनो। तो ग्रेट हिमालय जो प्लेन कैसे है, सुनो बेटा, ये देखो, ये है सबसे पश्चिम में है राजस्थान का मैदान, राजस्थान प्लेन है ये, ये राजस्थान हो गया। फिर ये पंजाब हरियाणा का मैदान, पंजाब हरियाणा ये राजस्थान का मैदान है। उसके बाद ये ऊपरी गंगा मैदान, ऊपरी गंगा मैदान, ओके। उसके बाद है मध्य गंगा का मैदान, ये मध्य गंगा है, ये आपका पूर्वी उत्तर प्रदेश, बिहार, ये सब है इसमें। उसके बाद यहां पे आ जाओ वेस्ट बंगाल में निम्न गंगा का मैदान, ओके, ये। और उसके बाद नॉर्थ ईस्ट में हुआ ये ब्रह्मपुत्र का मैदान, अपर गंगा, मिडल गंगा, लोअर गंगा, पंजाब हरियाणा अलग और इधर राजस्थान का मैदान अलग है। फिर ब्रह्मपुत्र का मैदान हो गया। याद रहेगा जो मैदानी क्षेत्र है, पहले माउंटेन देखा, प्रायद्वीपीय भारत देखा, उसकी पर्वत श्रृंखलाएं देखी, पर्वत चोटियां देखी, पठार देखे, अभी हम देख रहे हैं मैदान। ये सब डिटेल में मैं आपको पढ़ाऊंगा इंडिया Geography में, लेकिन एक मोटा मोटा नक्शा आपका बन जाना चाहिए। राजस्थान, पंजाब, हरियाणा, ऊपरी गंगा मैदान, मध्य गंगा मैदान, निम्न गंगा का मैदान और ब्रह्मपुत्र का मैदान। अब आते हैं नेक्स्ट इस पे, बहुत इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। यह है हमारा अंडमान और निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप द्वीप समूह, ठीक है। तो आप जानते हैं ना अंडमान और निकोबार किधर है बेटा? ये अगर भारत है, ये भारत है, इधर आपके बहुत सारे द्वीप समूह है, इनको हम बोलते हैं लक्षद्वीप।
और इधर है हमारा, ये है अंडमान और निकोबार, अंडमान एंड निकोबार। तो अंडमान और निकोबार इधर क्या है, बंगाल की खाड़ी में है। और ये लक्षद्वीप वाले किधर है, अरब सागर के अंदर है ये, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर। तो अभी यहां देख रहे हैं कि जो अक्सर हम मैप के अंदर छुटकू छुटकू सा देखते हैं ना, छोटे छोटे से नजर आते हैं, और UPSC इस छोटे को कभी इतना बड़ा बना देता है और पूछ लेता है प्रश्न, दो दो प्रश्न पूछ लेता है। तो अभी आज इसको बहुत अच्छे से देखने वाले हैं अभी हम, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये। तो देखो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बेसिकली आपकी बंगाल की खाड़ी के अंदर एक द्वीपों का समूह है, बहुत सारे द्वीप है, हजारों की संख्या में। ओके, तो अंडमान द्वीप समूह और निकोबार द्वीप समूह, तो दोनों को मिला के बोलते हैं अंडमान और निकोबार द्वीप समूह। याद रहेगा अंडमान और निकोबार। अब जो ये अंडमान है, इस अंडमान को देखो, सबसे उत्तर में है उत्तरी अंडमान, फिर है मिडिल अंडमान, मध्य अंडमान, निम्न अंडमान और फिर है लिटिल अंडमान। तो देखो सिंपल सा याद रखने में कोई दिक्कत नहीं, सबसे ऊपर उत्तर होता है, उत्तर के जस्ट थोड़ा नीचे आएगी मध्य होगा, मध्य के थोड़ा नीचे आएंगे दक्षिण होगा, और दक्षिण से भी और छोटा क्या हो जाएगा, लिटिल हो जाएगा। और कहां जाओगे भाई, याद रखने का कैसे, अगर आपको अंडमान को याद रखना है तो याद रखो सबसे ऊपर होता है उत्तर, तो ये उत्तरी अंडमान हो गया, उसके जस्ट नीचे होगा मध्य, उसके जस्ट नीचे होगा दक्षिण, और दक्षिण से भी अगर आपकी हिम्मत हो रही है कि और नीचे लेके जाने की तो क्या हो जाएगा, निम्न हो जाएगा। तो उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान और लिटिल छोटा ल, है ना, छोटा लिटिल हो गया ये। ये तो हो गए आपके, अभी भी बहुत सारे हैं बेटा, लेकिन हमें ये चार मेजर याद रखने हैं। फिर चलते हैं निकोबार में। निकोबार में देखो क्या है, कार निकोबार, कार है, कार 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 के बाद यहीं पे और भी बहुत सारे हैं। कच्छल आपका आइलैंड है, कच्छल आइलैंड है, इसमें फिर लिटिल निकोबार है और इसमें है ग्रेट निकोबार। ये मोटा मोटा है, आपको ऐसे समझ नहीं आएगा, इसलिए मैं इसको अपने हाथ से बना के दिखाऊंगा, हाथ से बहुत ही शानदार तरीके से। ठीक है, ये लो, हमने देखा अंडमान की बात कर रहे हैं, सबसे ऊपर है अंडमान, ये उत्तरी अंडमान है। इससे भी ऊपर ले लेते हैं, यहां पे कुछ आइलैंड है, कोको, कोको आइलैंड, लेकिन ये भारत के नहीं है, ये है म्यांमार के, म्यांमार के है। इसके बाद आया हमारा उत्तरी अंडमान, उत्तरी अंडमान, नाम इधर भारत वाले नाम इधर रखेंगे, उत्तरी, उत्तरी अंडमान है। उसके बाद आएगा कौन सा, मध्य, मध्य मिडिल अंडमान हो गया। उसके बाद हो गया साउथ, दक्षिण अंडमान। उसके बाद हुआ लिटिल अंडमान, है ना, लिटिल अंडमान हो गया। उसके बाद चलते, ये तो हो गए हमारे अंडमान, मेजर मेजर हमने देख लिए अंडमान के द्वीप समूह, अंडमान द्वीप समूह हो गए। अभी यहां पे चलते हैं, निकोबार में शुरू करते हैं। निकोबार में सबसे पहले हो गया car, car, car Nicobar, car Nicobar, okay. Car के बाद आएगा कोमोर्ता, कार कोमोर्ता। आपको नजर आ रहा है? फटाफट बताओ, क्या आप देख पा रहे हो? कार, कोमोर्ता, उसके बाद आएगा लिटिल, उसके बाद आएगा लिटिल निकोबार, और उसके बाद आएगा ग्रेट निकोबार, ग्रेट निकोबार। ये सब हो गए हमारे निकोबार, निकोबार द्वीप समूह। और सेम ऐसे ही ऑर्डर है बेटा, नॉर्थ से साउथ ऐसे ही चलेगा, साउथ से नॉर्थ ऐसे ही चलेगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। चैनल्स के बारे में, चैनल्स के बारे में भी बताएंगे, टेंशन ना लो, चैनल्स के बारे में भी बताएंगे। अब अब हमें ये पता चल गया ये सब का सब बंगाल की खाड़ी में है, बे ऑफ बंगाल में है ये सब, बे ऑफ बंगाल में है ये सब, बंगाल की खाड़ी जिसको आप बोलते हो, बंगाल की खाड़ी के ये द्वीप समूह है, सब के सब बंगाल की खाड़ी के है। अब आप कहोगे सर यहां कुछ और क्रांतिकारी चीजें दिखा दीजिए। सुनो, अब UPSC आपसे पूछता है चैनल, चैनल मतलब जल मार्ग बहुत सारे। तो यहां पे अब इसको मैं यहां से ये थोड़ा मैं यहां से हटा देता हूं, ये वाला पार्ट हटा देता हूं क्योंकि अब मुझे चैनल दिखाने हैं। तो यहां पे कोकोज चैनल है, कोकोज आइलैंड है म्यांमार का, और ये उत्तरी अंडमान के बीच में ये एक जो चैनल है इसको हम किस नाम से जानते हैं? Coco channel, Coco Coco channel है ये पहला। आप भी ऐसे ही ड्रॉ करना बेटा, कोको चैनल हो गया ये आपका। उसके बाद ये दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में है एक और चैनल जिसको हम बोलते हैं डंकन पासेस। डंकन पासेस किसके बीच में है? लिटिल और दक्षिणी अंडमान और लिटिल अंडमान के बीच में। फिर आपने एक चैनल का नाम सुना होगा टेन डिग्री चैनल। तो ये जो कार निकोबार और लिटिल अंडमान के बीच में है इसको हम बोलते हैं टेन डिग्री चैनल। ये टेन डिग्री क्यों बोला जा रहा है बेटा? टेन डिग्री, ओके, टेन डिग्री यानी कि दस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर है ये, इसलिए ये है टेन डिग्री चैनल। फिर आपको एक मिलेगा ग्रेट चैनल। तो ग्रेट निकोबार के जस्ट दक्षिण में जो चैनल है इसको हम बोलते हैं ग्रेट चैनल। ये है हमारा great channel. Coco channel, Duncan passage, ten degree channel और ग्रेट चैनल। ये आपको याद हुआ या नहीं? फटाफट मुझे बताइए, याद हुआ? UPSC पूछता है, कई बार पूछा है, टेन डिग्री चैनल किसके है ना, डंकन पासेज कहां है, टेन डिग्री चैनल किनके बीच में है, ग्रेट चैनल कहां पर है, ये पूछे है बेटा UPSC ने सभी। और ये कोको चैनल ये पूछेगा वो आपसे। सेम ऐसा बना लेना। छाप लिया है, बच्चे कह रहे हैं सर छाप लिया है, ड्रॉ कर लिया है, बहुत ही शानदार। अभी तो बहुत कुछ दिखाना है, इसी में ही बहुत कुछ और छिपा है।
अभी बहुत कुछ और छिपा है यहीं पे। सबसे बड़ी बात, अब आ जाते हैं एक और रंग बदल देते हैं, रंग बिरंगी दुनिया में रंग बदल के सीखो जीना। ये देखो यहां पे आपका माउंटेन है, सबसे ऊंची पर्वत चोटी है जिसको हमने बोला था सैडल पीक। सैडल पीक, अगर UPSC आपसे पूछे सैडल पीक कहां है, अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी सैडल पीक किस पे है? उत्तरी अंडमान पे है, उत्तरी अंडमान। यहीं पे एक छोटा सा आइलैंड और है जिसको हम बोलते हैं नारकोंडम आइलैंड। नारकोंडम द्वीप है यहां पे। उसी नारकोंडम द्वीप पे मिलती है एक बर्ड जिसका नाम है नारकोंडम हॉर्नबिल। नारकोंडम हॉर्नबिल, हॉर्नबिल पक्षी है, एक बर्ड है। यही इसके पास में है नारकोंडम द्वीप, नारकोंडम, नारकोंडम हॉर्नबिल मिलती है उस पे। ओके, अभी ये मध्य अंडमान आ गया, इस पे भी एक माउंटेन मिलता है जिसको बोलते हैं mount Diavolo, mount Diavolo, mount Diavolo. Spelling याद रखना, D I A V O L A, V O L O, mount Diavolo. ठीक है, फिर आप बोलोगे अंडमान और निकोबार की राजधानी तो सर पोर्ट ब्लेयर है, तो पोर्ट ब्लेयर कहां पे पड़ती है? अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर यहां पे पड़ती है, पोर्ट ब्लेयर। किस पे राजधानी किस पे है अंडमान निकोबार की? पोर्ट ब्लेयर। और वो पोर्ट ब्लेयर कहां है? साउथ, साउथ अंडमान। और यहीं पे आपको एक और माउंटेन मिलता है जिसको बोलते हैं माउंट, माउंट हैरियट। यहीं पे मिलता है माउंट हैरियट, माउंट हैरियट। ठीक है, उसके बाद, उसके बाद ग्रेट निकोबार पे आपको मिलेगा ग्रेट निकोबार। यहां पे एक माउंटेन मिलेगा माउंट थुलियर, माउंट थुलियर। कितने सारे आपके पास इंफॉर्मेशन आ गई। और बैरन आइलैंड, बैरन आइलैंड आपको यहां पे भारत का एकमात्र, भारत का सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन आइलैंड, यहां पे आपको मिलेगा बैरन आइलैंड।
है ना, बैरन। कितनी सारी इंफॉर्मेशन आ गई हमारे पास, बहुत सारे पासेस आ गए, नॉर्थ से साउथ, साउथ से नॉर्थ का ऑर्डर आ गया, यहां के माउंटेन्स आ गए, उसके साथ यहां की जो मेजर पीक्स आ गई, यहां की कैपिटल आ गई। बना लिया सबने? जल्दी से बताओ, अगर सबने बना लिया हो तो फिर इसको डिलीट करें। डिलीट का मतलब मैं यहां पे आके खड़ा हो जाऊंगा ऐसे करके। नहीं दिख रहा ना किसी को? हाँ नहीं दिख रहा। चलो अब मैं आपसे प्रश्न पूछता हूं। पहला प्रश्न, टेन डिग्री चैनल किसके मध्य है? टेन डिग्री चैनल बताइए मुझे। टेन डिग्री चैनल, अब मैं भी छप्पन इंच का करके खड़ा हो गया है ना। चलो बताओ, बताइए, कितने होशियार है बच्चे, बता रहे सर पोर्ट ब्लेयर के नीचे। वाह बेटा वाह, है ना। लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। जिन बच्चों ने बताया है कि लिटिल, लिटिल अंडमान और कार निकोबार के बीच में, एग्जैक्टली बिल्कुल सही है। अब मुझे आप बताइए, सैडल पीक अंडमान निकोबार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी किस पे है? सबसे ऊंची पर्वत चोटी किधर है? सबसे ऊंची पर्वत चोटी किधर है? सबसे ऊंची नॉर्थ अंडमान में बता रहे हैं, उत्तरी अंडमान में है। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। चले उसके बाद एक और प्रश्न आपके सामने आ रहा है। अंडमान निकोबार की राजधानी Port Blair, Port Blair, <clears throat> Port Blair किधर है? पोर्ट ब्लेयर किधर है? कौन से द्वीप पर है उसकी राजधानी? अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर। अरे भाई क्या जवाब दे रहे हो, उत्तरी अंडमान बता रहे हो। थोड़ा तो, थोड़ा तो सोचो, है ना। साउथ अंडमान है, यस साउथ अंडमान, बहुत ही शानदार। उसके बाद yes well done, well done, सब बता रहे हैं। रंजेश, रंजेश बेटा आप तो नॉर्थ बता रहे हो, कैसे बता रहे हो? ओके, सिमर, सिमरन, सिद्धार्थ, शिवकान्या, ये सब अच्छे बता रहे हैं। अच्छा अभी मुझे आ, माउंट डियावालो, माउंट डियावालो, माउंट डियावालो किधर है?
Mount Diavolo, Mount Diavolo middle पे है। वेल डन, बहुत ही बढ़िया। अच्छा, एक माउंट कोयोब भी है, याद आया मुझे, माउंट कोयोब, माउंट कोयोब, ये सब कैसे मिट गया है ना। उत्तरी अंडमान है ये, और ये मध्य, ये दक्षिणी। तो माउंट जो डियोवोला है, जैसे यहां माउंट हैरियट है ना बेटा, और ये माउंट कोयोब है, कोयोब याद रखना, कोयोब अगर पूछता है UPSC, Mount Koyob, Mount Koyob, K O Y O B, वो भी आपका दक्षिणी अंडमान पे ही है माउंट कोयोब, ठीक है। बफरिंग तो नहीं हो रहा बेटा। एक लास्ट और बता दो आप मुझे, ये बता दीजिए डंकन पैसेज किधर है? डंकन पैसेज, डंकन पैसेज और बता दो, फिर मैं आपसे नहीं पूछूंगा। डंकन पैसेज किधर है बेटा? दो के बीच में होगा ना, दोनों के नाम बताना, दोनों के नाम सुनना चाहता हूं मैं। साउथ और लिटिल क्या, साउथ और लिटिल क्या, साउथ और little Andaman. Well done, Shivangi Pandey ने जवाब दिया है, लाजवाब, बेहतरीन। चले <clears throat> south और लिटिल के बीच में है, बहुत ही बढ़िया। नेक्स्ट चलते हैं यहां से। तो ये बेटा ये था जिसको मैंने आपको इस फॉर्मेट में दिया, और आज मैं कोशिश करूंगा कि आपको इसी फॉर्मेट में मिल जाए सारे पीडीएफ। अब आ गए हम लक्षद्वीप द्वीप समूह, है ना। ये लक्षद्वीप किधर था, मैंने आपको बताया था, ये इंडिया है, इधर आपके लक्षद्वीप द्वीप समूह है, लक्षद्वीप है। तो यहां पे देखो लक्षद्वीप के अंदर बहुत सारे द्वीप है, प्रवाल, प्रवाल द्वीप समूह है ये सब के सब। बित्रा आइलैंड है ना, बित्रा काफी फेमस नाम है, बित्रा, कदमत है ना, अगाती, ये कई बार नाम पूछ सकता है आपसे वो, कवारत्ती है, कालपेनी है और किल्तन है। और यहां पे आप देख सकते हैं, आप नाम सुनते हो ना लक्षद्वीप और मिनिकॉय, लक्षद्वीप और मिनिकॉय का जो आप नाम सुनते हो, थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूं मैं आपको।
आ जाओ, ये देखिए, ये देखो बित्रा, ओके, किल्तन, कदमत, अगाती, ओके, कवरत्ती, कालपेनी, मिनिकॉय। और इस मिनिकॉय के दक्षिण में है आपके मालदीव। मालदीव का नाम सुना है ना, मालदीव। मिनिकॉय के साउथ में मालदीव है, मतलब ऐसे है, ये लक्षद्वीप हो गए, लक्षद्वीप के बहुत सारे हो गए, यहां पे फिर ये मिनिकॉय हो गए, और यहां पे फिर साउथ में मालदीव। तो ये मालदीव, ओके, ये मिनिकॉय, और ये लक्षद्वीप के ये बहुत सारे बित्रा, कलतन, कदमत, अगत्ती, कावारत्ती, कालपेनी, ये सब लक्षद्वीप है। तो लक्षद्वीप, मिनिकॉय और मालदीव, इस तरह से है बेटा ये लक्षद्वीप, मिनिकॉय, मालदीव। अब याद रखना, ये जो मालदीव और मिनिकॉय के बीच में जो आपका चैनल है, इसको हम बोलते हैं आठ डिग्री, आठ डिग्री चैनल है ये। और ये मिनिकॉय और लक्षद्वीप के बीच में जो चैनल है, इसको हम बोलते हैं nine degree, nine degree channel. Eight degree Maldives, Minicoy, nine degree Minicoy, Lakshadweep. तो हमारे पास एट डिग्री चैनल है, हमारे पास नाइन डिग्री चैनल है, हमारे पास टेन डिग्री चैनल है। Eight degree, nine degree, ten degree, याद रहेगा आपको। अब आपका ठीक है, आप मुझे बताओ ten degree channel, nine degree channel और एट डिग्री चैनल। एट डिग्री हमने देखा, ये हमने देखा मालदीव और मिनिकॉय के बीच में।
नाइन डिग्री चैनल हमने देखा लक्षद्वीप व मिनिकॉय, मिनिकॉय के बीच में। और टेन डिग्री हमने देखा था लिटिल अंडमान और कार निकोबार। यही था ना, एम आई राइट? जल्दी से बताओ। तो UPSC आपसे ये पूछ सकता है, ऐसे दे देगा कि निम्नलिखित पे विचार करो, कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, निम्नलिखित, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें। फिर वो दे देगा, इसको ए बोल देगा, इसको बी बोल देगा, इसको सी बोल देगा। फिर देखिए बोलेगा उपर्युक्त में से, उपर्युक्त में से कौन सही सुमेलित है। ऑप्शन आएगा ए, इसको वन टू थ्री कर देते हैं, वन टू थ्री। ऑप्शन आएगा ए केवल एक, बी केवल तीन, सी एक व तीन और डी एक दो व तीन। ऐसे ही तो क्वेश्चन पूछता है वो, ऐसे ही सवाल पूछता है ना बेटा, जल्दी से जवाब दो। ऐसे ही पूछता है, ऐसे ही मैंने आपको बता दिए। ऑल ऑल ऑल, ठीक है, डी इज राइट हो गया। अब भारत के कुछ आइलैंड देख लेते हैं, कुछ आइलैंड दिखा देता हूं मैं भारत के आपको। आ जाओ, ये आइलैंड देखो बेटा, पूछ सकता है ये भी कभी भी आपसे। ये है खादिर, खादिर गुजरात के अंदर है खादिर, पंचम बेट और नोरा और पिरतन और दीव और अलिया बेट और खलिया बेट, ये आपके गुजरात के हैं। खादिर, पंचम बेट, नोरा, पिरतन, दीव, अलिया बेट, खलिया बेट, ठीक है। उसके बाद थोड़ा और दक्षिण में आओ, आ, Butcher island, Salsette island, Elephanta आपने सुना होगा, एलिफेंटा की गुफाएं, Elephanta island, oyster island, oyster हो गया। ओके, थोड़ा नॉर्थ ईस्ट में चलते हैं, माजुली है ना, नदी निर्मित द्वीप है ये माजुली, ब्रह्मपुत्र, माजुली हो गया। उसके बाद देखो यहां पे आया सागर आइलैंड, सागर। उसके बाद आया New Moore island, New Moore island, ये है Sagar. Orissa Wheeler island. Okay, इधर आ जाओ, Hop island, Hop, Hop, Sriharikota, Andhra Pradesh, Sriharikota, याद रहेंगे? बच्चे बोल रहे हैं सर आज तक किसी ने मैथ्स मैप को इतना अच्छे से किसी ने नहीं पढ़ाया। कोई बात नहीं, आपके जीवन में जितनी भी कमियां रह गई है पढ़ाई को लेके, सब्जेक्ट को लेके, मेरे विषयों में मैं आपकी वो सारी कमियां पूरी कर दूंगा, ठीक है ना। घबराओ मत, अपना बड़ा भाई मानकर, है ना, टीचर मानकर, मेंटर मान के, एडुकेटर मान के बस पढ़ो, ठीक है। <laughs> ठीक है, आ जाओ। तो माजुली हो गया, Sagar, New Moore, Wheeler, Hop, Hop याद रखना, हॉप ये ये आपने कम सुना होगा, हॉप ये वाले काफी फेमस है गुजरात वाले। आ, ये पंचम बेट, नोरा, पिरतन, दीव, अलिया बेट, खलिया बेट, खादिर, ये बुचर, सालसेट, एलिफेंटा, ऑयस्टर। चलो इसको हटा देते हैं। आ जाओ अभी थोड़ा और दक्षिण में चलते हैं, दक्षिण में चलते हैं। ये लो, ये घूम गया भाई, है ना ये। आ जाओ यहां पे Saint Mary, Saint Mary Shetland island है ना, कोकोनट आइलैंड, कवारत्ती कन्नूर, ये तो हमने देख लिया। पंबन है ना, पंबन, कच्चा तीवू आइलैंड, आदम ब्रिज, श्री हरिकोटा हमने देखा, ये नॉरकोंडम हमने देख ही लिया था। और ये बैरन भारत का सक्रिय ज्वालामुखी, सक्रिय ज्वालामुखी, भारत का सक्रिय ज्वालामुखी है बैरन आइलैंड। और ये नारकोंडम, इसी पे एक मिल रहा था नारकोंडम हॉर्नबिल पक्षी था, यहीं पे मिल रहा था वो। तो ये इंडिया के आइलैंड हो गए बेटा, इंडिया के आइलैंड हो गए। ये क्या आया? प्रैक्टिस टाइम। आज पढ़ा तो बहुत है, अभी सबका क्विक रिवीजन करेंगे, है ना, शानदार तरीके से। एक सेकंड रुको, एक स्लाइड मैं सोच रहा हूं यहां शायद एक स्लाइड मिस हुई है यहां पे, एक सेकंड रुको, कुछ स्लाइड मिस हुई है क्या यहां पे? हाँ, एक स्लाइड मिस हो गई बेटा, है ना, एक स्लाइड मिस हो गई है, मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा। एक स्लाइड है जिसमें महादेव, मैकॉल, सतपुड़ा, हरिश्चंद्र, बालाघाट वो सब दिखाया है मैंने उसमें, लेकिन वो मैं पीडीएफ में दे दूंगा आपको, ये बात ध्यान रखना। एक स्लाइड मिस होगी, महादेव, सतपुड़ा, मैकॉल, है ना, हरिश्चंद्र, गाविलगढ़ की पहाड़ियां कहाँ है, क्या उनकी लोकेशन है, वो मैं आपको दूंगा। इसको देख के याद आ गया मुझे, कोई बात नहीं। अजंता की पहाड़ियां सब मैं तो हूं ही ना, टेंशन क्यों ले रहे हो। अब प्रैक्टिस टाइम आ गया, सबसे पहले करते हैं माउंटेन रेंजेस को। चलो तैयार हो जाओ, पहला शुरुआत करते हैं यहीं से। सबसे ऊपर है कराकोरम, ये हो गया कराकोरम। उसके बाद है लद्दाख, लद्दाख का ही जो इधर विस्तार है वो कैलाश रेंज है। उसके बाद है जास्कर, उसके बाद है पीर पंजाल, ओके, और यहीं पे है धौलाधार। तो कराकोरम, कराकोरम, लद्दाख, जास्कर, ये पीर पंजाल, और ये हो गई हमारी धौलाधार, धौलाधार। ओके, इधर आ जाओ, अभी इधर आ जाओ नेपाल के अंदर। नेपाल के अंदर का क्रम कौन बच्चा बताएगा? बताओ। धौलागिरी, धौलागिरी, धौलागिरी थी, उसके बाद अन्नपूर्णा, उसके बाद मनसालू, मनसालू के बाद गणेश, उसके बाद गौरी शंकर, गौरी शंकर के बाद एवरेस्ट, एवरेस्ट के बाद क्या था? मकालू। धौलागिरी, अन्नपूर्णा, धौलागिरी, डी, डी से धौलागिरी, ए से अन्नपूर्णा, ओके, एम से मनसालू, गणेश, गौरी शंकर, एवरेस्ट और मकालू। और उसके बाद आ गई थी हमारी कंचनजंगा, कंचन आया था ना। चलते हैं उत्तर पूर्वी भारत में। उत्तर पूर्वी भारत में ये है हमारा अरुणाचल प्रदेश, डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी, पटकई बुम। याद आया ना आपको? डाफला, मिरी, अबोर, मिशमी और ये थी पटकोई बुम। कोई दिक्कत? बताओ मुझे, जल्दी से जवाब दीजिए। अरे मुझे सुनाई नहीं दे रहा भाई, बताओ। कोई दिक्कत नहीं है इनको। आ जाओ, आ जाओ, फिर आ जाओ, दिक्कत नहीं है तो चलते हैं नागालैंड के अंदर। यहां पे आ गई नागा पहाड़िया, नागा पहाड़िया आ गई है ना, नागा पहाड़िया आ गई। चलो उसके बाद आते हैं मणिपुर में। मणिपुर में पूर्वी मणिपुर पहाड़िया, पूर्वी मणिपुर पहाड़िया। इधर था लेमेटोल, लेमेटोल याद रखना। इधर है लुसाई हिल्स, मिजोरम के अंदर यहां थी लुसाई और मिजो हिल्स, लुसाई मिजो हिल्स। त्रिपुरा के अंदर था त्रिपुरा पहाड़िया, त्रिपुरा पहाड़िया। इधर आ जाओ मेघालय, गारो खासी जैंतिया, गारो खासी जैंतिया। इधर था आसाम के अंदर मिकिर, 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 रेंगमा, बरेल और पूर्वाचल। अभी छोटा है तो बेटा क्या करें, लिखना पड़ेगा। मैं तो सिर्फ आपको बता रहा हूं, ऐसे याद रखना है आपको भी।
इधर आ जाओ, यहां पे है अरावली, हमारे पास अरावली है, ये अरावली गुजरात से लेके दिल्ली तक है ये। यहां पे फिर आया अब हमारा विंध्यन, इस इसी में ये भांडेर, इसी में ही है कैमूर, ये विंध्यन का ही विस्तार है, विंध्यन, भांडेर, कैमूर। इधर है आपकी राजमहल की पहाड़ियां, राजमहल, ये राजमहल हो गया। फिर चलते हैं विंध्यन के साउथ में था सतपुड़ा, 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 महादेव और मेकॉल। ये बेटा मेकॉल है, ये मनसालू है, याद रखना, मेकाल और मनसालू को कंफ्यूज नहीं करना। मनसालू है नेपाल के अंदर और मेकॉल है मध्य भारत में। उसके बाद चलते हैं, यहां पे हम देखेंगे गिरनार हिल्स, गिरनार हो गया। फिर ये अब हमारा चल पड़ा वेस्टर्न घाट चला है, वेस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट यहां से शुरू करते हैं। बाबा बूदन है ना, बाबा, बाबा बूदन। उसके बाद आया हमारा नीलगिरी, नीलगिरी। उसके बाद है हमारी अन्नामलाई, अन्नामलाई। उसके बाद है हमारी कार्डमम, कार्डामम। ओके, यहीं पे थी हमारी पालनी, पालनी, पालनी। उसके यहां पे था वर्षनाद, वरुषनाद भी बोलते हैं, वरुषनाद आ गया। उसके बाद था पंचम मलाई, पंचम, पंचम मलाई। ओके, उसके बाद है शेवरॉय, शेवरॉय। उसके बाद है जावदी, जावदी। उसके बाद है नागरी हिल्स, नागरी हिल्स है। ओके, वेलिकोंडा, वेलकोंडा, पालकोंडा और नल्ला मलाई, नल्ला मलाई। यहां पे है हमारी शेषाचलम, शेषाचलम, शेषाचलम। क्या बोलते हो, बताओ मुझे, क्या बोलते हो? ऐसा ही है ना कुछ?
बच्चे बोल रहे सर धुआं उड़ा दिया आपने, है ना। अभी तो धुआं उड़ा कहां है, धुआं उड़ेगा 5 जून के दिन। वो 5 जून इस बार वो तारीख होगी, है ना, जब आप हिंदी माध्यम के बच्चे, अंग्रेजी माध्यम भी मेरे लिए बराबर ही है, लेकिन हिंदी माध्यम का रिजल्ट लगातार गिरता आ रहा है, तो हम अभी एक्सक्यूजेज नहीं देंगे, काम करेंगे। बोलते हैं ना सचिन जब खेलता है, सचिन तेंदुलकर को जानते हो ना, सब कुछ बहुत बोलते थे कि सर आपके बारे में वो ये बोल रहा है, वो बॉलर ये बोलता है, ये बोलता है, सचिन को तो एक ओवर नहीं खेलने देंगे, अभी तो पहले ओवर में उसको बोल्ड कर देंगे, आपका क्या कहना है? सचिन तेंदुलकर बोलते हैं मेरा बल्ला बोलेगा ना, मुझे बोलने की जरूरत नहीं, ग्राउंड पे जाके बात करते हैं। और जब पहली बॉल आती है और उसी पे छक्का जड़ देता है, कितना आनंद आता है, है ना। पहली बॉल पे छक्का, एक ओवर में 3 छक्के 2 चौके। तो आपका परफॉर्मेंस बोलना चाहिए। लोगों को बड़ी बड़ी डींगे मत मारो। आपका जिस दिन परफॉर्मेंस बोलेगा, ढोल बजाने के लिए तो ढोली है ना, बजाने वाले खूब है, बजाएंगे आपका, आपको जरूरत नहीं है उसकी। भाई जी ढोल नगाड़े वाले क्यों हैं, ये प्रोफेशनल्स है, वो आपके लिए वो बजाएंगे, अपना ढोल खुद मत बजाओ। तो आपका भी परफॉर्मेंस बोलेगा UPSC में 5 जून के दिन। हिम्मत रखना बस थोड़ा सा, इस बार तोड़ के रखेंगे। ओके, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी दोदा बेटा, दोदा बेटा। अन्नामलाई की अनाईमुडी सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी थी यहां की। इधर सतपुड़ा की सबसे ऊंची धूपगढ़, इधर की था गुडविल पीक सद्भावना, इधर था गुरु शिखर था ये हमारा। अब बात करते हैं हमारे प्लेट्यूज भी तो थे, प्लेट्यूज पठार, मालवा पठार, मालवा के जस्ट बाजू में बुंदेलखंड पठार, उसके जस्ट बाजू में बघेलखंड का पठार, उसके जस्ट बाजू में इधर छोटा नागपुर का पठार, हजारीबाग का पठार, रांची का पठार, सब उसी में है। ओके, फिर नीचे है दक्कन का पठार, दक्कन के पठार के नीचे है कर्नाटक का पठार, उसके जस्ट बाजू में है तेलंगाना का पठार, इधर है हमारा दंडकारण्य का पठार। ओके, इधर है शिलोंग पठार। याद रखना जो शिलोंग पठार है ना बेटा, शिलोंग प्लेट्यू बेसिकली प्रायद्वीपीय भारत का ही विस्तार है उत्तर पूर्व में, ये बात याद रख लेना। शिलोंग का पठार उत्तर पूर्व में प्रायद्वीपीय भारत का ही विस्तार है।
याद रहेगी ये बात, शिलोंग का पठार उत्तर पूर्व में प्रायद्वीपीय पठार का ही विस्तार है। देखो, जिस दिन मैं कहता हूं आपकी ये नॉलेज है ना, ये जो पढ़ रहे हो आपके खून में दौड़ना चाहिए, ये रट्टा वट्टा नहीं, एंजॉय करो इसको, ये इसको ऐतिहासिक यात्रा बना दो। आप ये सोचो कि ये मेरे जीवन के दो से तीन साल है ना, ये मेरे जीवन के सबसे ज्यादा परिवर्तनकारी, सबसे ज्यादा क्रांतिकारी और सबसे ज्यादा युगांतर है ना। कभी नहीं खेलोगे आप ऐसा, कभी नहीं पढ़ोगे आप ऐसा जीवन में, ऐसे वर्ष है ये, ये सोच के चलो, ये इसको खून में दौड़ाना शुरू कर दो, ऐसे दौड़े आपका नॉलेज, आपका मुंह जब भी बोले तो ऐसे फूल खिले उससे ज्ञान के, ये लगे यार वास्तव में कि आप एक पढ़े लिखे इंसान हो। आपके अंदर लोगों को नजर आ जाना चाहिए, आपका उठना, आपका बैठना, आपका बोलना, आपके तरीकों से लोगों को फील होना शुरू हो जाए कि आप वास्तव में एक ias अधिकारी बनने के लायक है, तब है आनंद। इसको बोझ मत बनाओ, इसको जर्नी बनाओ। अब ये सोचो कि जीवन भर मुझे ऐसे ही जीना है, इतना ही नॉलेज वाला इंसान होके जीना है, वरना बेटा क्या होगा। देखो जीवन में आपने क्या किया, यहां से शून्य से शुरुआत करी, यहां तक आए नॉलेज के साथ, यहां से अगर आपने आके अपने आप को रोक दिया, पतन क्यों कर रहे हो। अब ये सोचो मेरा जीवन की यात्रा ही है, इतना ही सीखता जाऊंगा, इतना ही आगे बढ़ूंगा। आप अपने आप को सिर्फ एक ias आईपीएस की पोस्ट तक सीमित ना करो, ये ये ज्ञान है, आप कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो खून में दौड़े आपका नॉलेज, है ना, उबलना चाहिए हर दिन अंदर से, है ये उबल रहे हैं हम, सोने नहीं देंगे, रात को नींद नहीं आएगी जब तक बन नहीं जाएंगे, है ना। अभी जितना कष्ट है, जितनी तड़पन है, शरीर में दुख हो रहा होगा, मुझे भी जान, मैं भी जानता हूं, मैं भी पढ़ता था आपके, अभी भी पढ़ता हूं, आपके दौर में मैं भी था आज से तीन चार साल पहले। मुझे मुझे पता है तकलीफ होती है, याद नहीं होता, नींद कम आती है, भूख नहीं लगती है, तो अच्छे सिम्टम है भाई ये। इसका मतलब अभी आप ias बनने वाले हो, आप सिंसियर हो गए, आपके अंदर आ गया अभी कुछ करने का, कुछ दिखाने का, अच्छी बात है, लेकिन इसको झेलो। वो वो उधर जब ठंडिया ठंडिया हवा लगेगी ना लबासना की, आपके शरीर पे, मन पे, एक हवा का झोंका आपको शांत कर जाएगा। आपकी जितनी तकलीफें हैं ना, सिर्फ एक हवा के झोंके से दूर हो जाएगी, मेरी यकीन मानो मेरा। पर इस पेन को झेलो।
गारंटेड एक चाय की चुस्की पियोगे ना लबासना में, गार्डन में बैठ के, एक ठंडी हवा का झोंका आएगा, आप सब कुछ भूल जाओगे हमेशा हमेशा के लिए। अभी आया इंडिया रिवर सिस्टम, ये तो नहीं करेंगे, रिवर सिस्टम पे नेक्स्ट session लेंगे। तीन घंटे हो गए, पर आप एक चीज देखना, तीन घंटे हो गए तो क्या बात हुई, अभी इतना तैयार रखो माइंड के बाद कि एक घंटे बाद खाना खा के पंद्रह मिनट का आराम करके फिर से हम तीन घंटे पढ़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इससे आप बिल्कुल भी मत घबराना, इस पढ़ाई से, इस मेहनत से। ये नेक्स्ट session में करने वाले हैं हम सब, ओके। तो बस ध्यान रखना, आज शाम एक ऐसा session रात को नौ बजे स्पेशल क्लास पे unacademy की लर्नर ऐप पे चलती है बेटा, स्पेशल क्लास याद रखना, रात नौ बजे है आज उनतीस जनवरी, स्पेशल क्लास पे unacademy लर्नर ऐप पे चलेगी। वो session बिल्कुल फ्री है, आप मेरा कोड NAVEEN1 लगा के उस session को देख सकते हैं। एक ऐसा टाइम टेबल, क्योंकि यहां पे टाइम मैनेजमेंट का खेल है बेटा, सब बारह तेरह घंटे पढ़ते हैं, आठ दस ग्यारह बारह तेरह, उन घंटों में क्या पढ़े अभी चार महीनों के लिए कि हम एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ना है अभी हमें, तो उस पे एक session है। काफी दिनों से बच्चे डिमांड कर रहे थे कि सर एक session लेके आओ, टाइम टेबल बताओ, कैसे पढ़े, वैसे ही पढ़ो, तो ये session आपके लिए है। बहुत एनालिसिस है, मेरा खुद का उसमें जीवन का अनुभव है, बहुत सारे बच्चों पे, मेरा तो है ही है, बहुत सारे सिलेक्टेड कैंडिडेट्स पे भी वो टेस्टेड है। तो आप ऐसा ही करना, तीन चार महीने इसी तरीके से पढ़ना है जैसे मैं आज रात को बताऊंगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा, भटकाव नहीं होगा। तो ये अचूक समय प्रबंधन बनाऊंगा मैं आपके साथ। बाकी मंडे से आप जानते ही हो सी सेट का हमारा बैच चल रहा है, कॉम्प्रिहेंशन का लाजवाब बेहतरीन उम्दा रिजल्ट तोड़ने वाले, मतलब जितने भी बैरियर है ना सारे को तोड़ देंगे इस साल हम, जो जो आपके रास्ते में आ रहा है। ये भी स्पेशल क्लास पे होती है, लर्नर ऐप पे unacademy की, प्ले स्टोर से डाउनलोड करनी होती है लर्नर ऐप, कोई ज्यादा बड़ा वो नहीं है उसमें। और स्पेशल क्लास पे ही भूगोल का महादंगल, सी सेट कॉम्प्रिहेंशन, मैं बार बार कहता हूं स्पेशल क्लास वो होती है जो unacademy की लर्नर ऐप पे चलती है, unacademy लर्नर ऐप। और आप सभी बच्चे, मैं कहता हूं अभी अभी जैसे क्लास एंड होगी बेटा, क्लास एंड करते ही आप प्ले स्टोर पे जाना, इस ऐप को डाउनलोड करना, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कुछ नहीं है, अपना फोन नंबर डालना और देखो आपके लिए मैं कुछ अच्छा कर रहा हूं तो उसका बेनिफिट लो आप। बाकी किसी का ऑप्शनल Geography है आके मुझसे पढ़ सकता है, एथिक्स पे कंप्लीट कोर्स है मेरा unacademy प्लस पे, मेरा कोड है NAVEEN1, जो जितना लगाएगा उतना पाएगा, सीधी सी बात है। ओके, ये कोड नहीं छोड़ना बेटा आपको।
ये कोड आपको, क्योंकि मुझ तक एक्सेस करने का unacademy ने मुझे ये कोड दिया है, आप में से कोई भी बच्चा मुझ तक अगर एक्सेस करना चाहता है तो उसका कोड ये है, चाहे वो फ्री क्लासेस हो चाहे प्लस कोर्स हो, इस कोड से ही आप की एक्सेस मुझ तक हो पाएगी और ज्यादा बढ़ जाएगी। अभी जितनी है इससे भी और ज्यादा एक्सेस बढ़ जाएगी। तो ये कोड आपको ज्यादा से ज्यादा लगाना है। और 2 फरवरी से नए बैच लॉन्च हो रहे हैं 2022 के लिए, 2023 के लिए, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल सभी है। आज का ये session पसंद आया हो तो इसको लाइक जरूर करना, शेयर करना और हमारे channel let's crack UPSC CSE Hindi को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं इवनिंग में सवा पांच बजे भूगोल के महादंगल में और रात को 9 बजे एक शानदार जबरदस्त session जिसमें आपके लिए मैं टाइम टेबल और स्ट्रेटजी बनवाऊंगा। स्पेशल क्लास पे होंगे, लेकिन दोनों याद रखना, special class Unacademy learner app पे होती है। गूगल प्ले स्टोर से आपको डाउनलोड करना होगा। जो एंड्रॉइड यूजर्स है वो प्ले स्टोर से, और जो एप्पल के यूजर्स है वो एप्पल के ऐप स्टोर से इसको डाउनलोड करेंगे। बाकी अपना ख्याल रखना, बाय बाय, मिलते हैं।